हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल भाई? This is Zeeshan your maths mentor और आप सभी का दिल से स्वागत करता हूं इस अमेजिंग यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर जिसका नाम है Magnet Brains, जो आपको 100% free of cost education provide कराता चला आ रहा है। हम K twelve that is kindergarten से लेकर क्लास ट्वेल्व तक CBSE बोर्ड के सारे बच्चों को पूरा पूरा content free of cost provide कराते चले आ रहे हैं। As well as Hindi medium में आपको बाकी और भी बोर्ड्स देखने को मिल जाएंगे, like UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board, Delhi board, काफी बोर्ड्स हम वहां पर भी केटर कर रहे हैं। तो आपके जितने भी जानने वाले बच्चे हैं जो हिंदी मीडियम में पढ़ रहे हैं, उनको बता दो भाई कि हिंदी मीडियम के यूट्यूब चैनल पर जो कि है Magnet Brains हिंदी मीडियम, उस पर हमारे पास हिंदी मीडियम का भी कंटेंट अवेलेबल है, तो आप वहां पर जाके फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं। This is Zeeshan your maths mentor और आज आपके लिए इस क्वालिटी कंटेंट वाले यूट्यूब चैनल पर बढ़िया वाला लेक्चर लेकर आया हूं, that is relations and functions of chapter one. ये पहला चैप्टर है भाई class 12th का। हमने relation and function में काफी Topics कवर कर रखे हैं। सबसे पहले मैंने आपको समझाया था रिलेशंस होते क्या हैं, और रिलेशन समझाने के लिए मैंने आपकी शुरुआत करी थी सेट से कि भाई सेट सीखो पहले क्या होता है, सेट के बाद कार्टेशियन प्रोडक्ट सीखो भाई, और कार्टेशियन प्रोडक्ट के बाद मैंने आपको रिलेशंस समझाया था। ठीक है सर, समझ में आ गया था। रिलेशन समझाने के बाद आपको रिलेशन से जितनी भी चीजें रिलेटेड थी, लाइक नंबर ऑफ रिलेशंस किसी सेट को देखकर कैसे निकालते हैं, टू की पावर पी इंटू क्यू, सब आपको डिटेल में समझा चुका हूं। उसके बाद जो वीडियोस आई थी आपको थोड़ा सा रिवीजन करा दूं, थोड़ा सा रिकॉल करा दूं कि हमने क्या-क्या पढ़ रखा है। उसके बाद मैंने आपको टाइप्स ऑफ रिलेशन एक वीडियो प्रोवाइड करा था, जिस वीडियो में मैंने आपको चार रिलेशंस बहुत अच्छी तरह से समझा दिए थे। Empty relation, universal relation, in identity relation और इनवर्स रिलेशन। ये चार रिलेशंस आपको उस पर्टिकुलर वीडियो में समझा दिए गए थे। ठीक है सर। नेक्स्ट उसके बाद तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट रिलेशंस के तीन वीडियोस आपके लिए बनाए गए थे, डिटेल में बनाए गए थे, वो भी आपको प्रोवाइड करा दिए गए हैं भाई। कौन सा सर? पहला हमने सीखा था रिफ्लेक्सिव रिलेशन, दूसरा सीखा था सिमेट्रिक रिलेशन और तीसरा सीखा था ट्रांजिटिव रिलेशन। तो ये तीनों वीडियो हो गए। अब जो वीडियो आया है आपके सामने, ये जो सेशन आप देख रहे हो, पेन कॉपी पेंसिल जो कुछ भी निकाल के रखना है निकाल लो, क्योंकि आपको सारी चीजें लिखनी भी चाहिए, लिखनी भी पड़ेंगी। ठीक है, तो आज के सेशन में हम सीखेंगे भैया जो प्रीवियस तीन वीडियोस आपने देखी हैं, जो प्रीवियस तीन टाइप्स के रिलेशंस आपने पढ़े हैं, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव, इन तीनों का कॉम्बिनेशन, इन तीनों का मिक्सचर, जी हां, आप इन तीनों का मिक्सचर पढ़ोगे इस पर्टिकुलर टॉपिक पे जिसका नाम है Equivalence Relation दोस्त, ठीक है। Equivalence Relation इतने ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं, मैं सच्ची कह रहा हूं कि अभी तक अपन ने जितने भी क्वेश्चन सीखे हैं ना, जितने भी टॉपिक सीखे हैं ना, जितनी भी चीजें पढ़ी हैं ना, वो सारा कुछ इसको समझने के लिए पढ़ रखा है। जी हां, सारा कुछ यहां अप्लाई होगा। यहां पर आपको सिमेट्रिक, रिफ्लेक्सिव, ट्रांजिटिव तीनों बहुत अच्छे से आने चाहिए, तब जाके आप Equivalence Relation को डिफाइन कर पाओगे या समझ पाओगे या अपनी बुद्धि में सेट कर पाओगे। तो चलो दोस्त, विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, पांच पी पे ध्यान देना, फाइव पी, ठीक है, पेन, पेपर, प्रैक्टिस, पेशेंस और प्रोग्रेस। पेन पेपर लेकर बैठो, प्रैक्टिस करो, पेशेंस रखो और फिर आपको प्रोग्रेस मिलेगी। तो चलते हैं मैथमेटिक्स को पढ़ने भाई, ठीक है। Equivalence Relation ये रहा। देखो, Equivalence Relation की अपनी कोई खासियत नहीं है। Equivalence Relation ऐसा नहीं है कि यार इसमें ऐसे से ऐसा होना चाहिए, इसमें वैसे से वैसा देखो, नहीं। Equivalence Relation ऐसा रिलेशन होता है, ऐसा रिलेशन होता है जो आपको तीन चीजों को चेक करने के लिए <clears throat> उत्सुक करता है भाई। आपको तीन चीजें चेक करने के लिए बोलता है कि भाई देखो, मेरे पास एक रिलेशन है, मैंने आपको एक रिलेशन लंबा सा लिखकर दे दिया। अब आपसे पूछा गया कि इस रिलेशन को चेक करो, क्या ये रिलेशन रिफ्लेक्सिव है? तो आपको पता है कि सर अगर आप हमें एक रिलेशन दोगे, जैसे रिलेशन मैंने दिया आपको, just for example A comma A, B comma B, C comma C, A comma B, B comma C, A comma C. Suppose ये मैंने आपको एक रिलेशन दे दिया, और किसमें रिलेशन दिया बेटा? ये ये रिलेशन जो है ना, ये ए टू ए है। क्या है सर? ए क्रॉस ए के ऊपर है, that is A to A, ठीक है। दो आप मतलब जो सेट देखो, ऑब्वियस सी बात है, रिलेशन क्रॉस प्रोडक्ट पे बनता है, रिलेशन कार्टेशियन प्रोडक्ट पे बनता है, ये तो तुम्हें पता ही है, ठीक है। और ए जो है अपने पास, मान के चलो ये अपने पास है ए बी सी, बहुत सारे रिलेशंस बने होंगे, ऑब्वियस सी बात है, उनमें से मैंने एक लिख दिया। अब आपसे कहा गया कि बेटा जल्दी से चेक करके बता दो यार, क्या ये रिलेशन रिफ्लेक्सिव है, क्या ये रिलेशन रिफ्लेक्सिव रिलेशन है? तो इसके लिए क्या करोगे आप, आपने सीख रखा है बेटा, नहीं देखी है वीडियो तो देख लो, आपका भला हो जाएगा, मेरा भला नहीं आपका भला हो जाएगा, ठीक है, आपके लिए बनाई गई है वीडियो, ठीक है सर। रिफ्लेक्सिव रिलेशन में कुछ नहीं सर, सिंपल सी परिभाषा है, सिंपल सी परिभाषा। क्या सर, किसी भी रिलेशन में आपको कुछ नहीं देखना है, बस ए कॉमा ए देखना है, या फिर आप एक्स कॉमा एक्स लिख दो। आपको कुछ नहीं सर, सिर्फ एक्स कॉमा एक्स देखना है कि एक्स कॉमा एक्स बिलोंग करना चाहिए रिलेशन में, where for all x belongs to set A. ये क्या लिख दिया सर आपने, खतरनाक सी चीज बताता हूं सुनो। अब x है क्या, सब सब रिवाइज कराऊंगा, टेंशन नहीं लो। x है क्या, ये x क्या है, x जो है वो a के एलिमेंट्स को बोला गया, मतलब a के एलिमेंट्स में ये ये भी x हो सकता है, ये भी x हो सकता है, ये भी x हो सकता है। तो ये तो समझ में आ गया कि जो x है वो a के एलिमेंट्स होंगे, यानी x की जगह a भी आ सकता है, x की जगह सर b भी आ सकता है, x की जगह c भी आ सकता है। ठीक है भैया, हमें अपने रिलेशन में, दिए गए रिलेशन में चेक करना है x कॉमा x आना चाहिए। मतलब सर अगर x a है, कैपिटल A सेट का पहला एलिमेंट है, तो हमें चेक करना है कि उसमें a कॉमा a होना चाहिए, इसका हम शक्ल होना चाहिए। बिल्कुल सही बात है। अगर x कॉमा x, अगर x b है, दूसरा एलिमेंट है, तो b कॉमा b यानी x comma x, x comma x का मतलब है b कॉमा b चेक करना पड़ेगा, and c comma c check करना पड़ेगा जब x c है। तो सर ये तीनों चेक करो कि हाँ सर ये a कॉमा a है, b कॉमा b है, c कॉमा c है, बाकियों से हमें कोई लेना देना नहीं है। ये हो गया रिफ्लेक्सिव रिलेशन। तो अपन ने क्या लिख दिया, यस, ठीक है सर, लिख दिया रिफ्लेक्सिव रिलेशन, ओके डन है सर, पक्की बात, बिल्कुल 101% डन है सर। ठीक है, अब सर रिफ्लेक्सिव रिलेशन तो हमने चेक कर लिया। दूसरा रिलेशन हमने कौन सा सीखा है सर? दूसरा रिलेशन हमने सीखा है मेरे प्यारे बच्चे, कौन सा सीखा है हमने? दूसरा रिलेशन सीखा है सिमेट्रिक रिलेशन। कौन सा सर? Symmetric relation. चलो सिमेट्रिक देख लेते हैं सर, सिमेट्रिक क्या होता है। ठीक है, सिमेट्रिक रिलेशन, अब ये क्या होता है सर, चलो बताता हूं, सुनते जाना।
सर सिमेट्रिक रिलेशन एक ऐसा रिलेशन होता जिसके अंदर जो ऑर्डर्ड पेयर होते हैं ना, उन ऑर्डर्ड पेयर में आपको रिवर्स देखना पड़ता है। सर ये क्या बोल रहे हो, चलो इसकी कंडीशन लिख देता हूं मैं, सुनते जाओ। इसके अंदर होता क्या है कि मान के चलो एक ordered pair x comma y available है, बिलोंग करता है किसमें, रिलेशन में, बिलोंग्स टू आर, ठीक है, belongs to R. Then you have to check, then you have to check कि y कॉमा x भी बिलोंग करना चाहिए आर में। ये कंडीशन आपको यहां फुलफिल करानी पड़ेगी कि अगर वन कॉमा टू है तो फिर टू कॉमा वन भी उस रिलेशन में होना चाहिए। ये मैंने आपको पढ़ाया था सिमेट्रिक रिलेशन में, याद होगा आपको, बिल्कुल याद है सर, है ना। वेयर, ध्यान ध्यान रखना बेटा, where where x comma y, all x comma y, for all x comma y belong to capital A, यानी सेट ए के पार्ट होंगे एक्स और वाई। अब सुनो क्या है सर, थोड़ा सा ये समझ लो, ठीक है sir. Sir x y x x क्या है, व्हाट इज एक्स, ये एक्स है क्या सर, एक्स क्या है, वाई क्या है, what is x and y. Sir x इन्हीं में से होगा, वाई इन्हीं में से होगा, ठीक है सर, एक्स इनमें से ही होगा, वाई भी इनमें से होगा, ठीक है, एक्स कॉमा वाई, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है, सुनते जाना मेरी बात, ठीक है। इतनी बात तो क्लियर हो गई होगी ना कि जब भी हम किसी भी कार्टेशियन प्रोडक्ट को निकालते हैं, जैसे ए क्रॉस ए, तो अब हम इस कार्टेशियन प्रोडक्ट में कोई ordered pair x comma y लिखेंगे तो क्या होगा भाई, ये x इस वाले सेट का होगा, ये y इस वाले सेट का होगा, तो x भी a का, y भी a का, तो x comma y belongs to A, set A, clear है, ठीक है सर। अब सिमेट्रिक में यहां चेक करते हैं सिमेट्रिक है कि नहीं। ध्यान रखना सिमेट्रिक सेम सेम में चेक नहीं करना चाहिए। जैसे मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में ट्रांजिटिव में बताया था, सेम सेम को ज्यादा भाव मत दो, वो सेलेक्टेड होते हैं, स्पेशल होते हैं ये लोग। मतलब सर सेम सेम बोले तो देखो सेम सेम देखो ही मत यार। अगर यहां ए है, यहां ए है, अब मैं कह रहा हूं एक्स कॉमा वाई का उल्टा चाहिए मुझे, तो, तो यार ए कॉमा ए का उल्टा क्या होगा, ये ए यहां आ जाएगा, ये ए यहां आ जाएगा, तो ए कॉमा ए, मतलब ये खुद का उल्टा साबित हो जाएगा कि देख भाई मैं तो ए कॉमा ए हूं, अब तू फिर से मुझे ए कॉमा ए पढ़ ले, मैंने तो सिमेट्रिक की डेफिनेशन को फॉलो करा दिया, तो ये अपन को ठेंगा दिखा देगा, ठीक है सर, है ना। ऐसे ही बच्चा यहां पर भी अपन को बी कॉमा बी से इस वाली डेफिनेशन का प्रूफ नहीं लेना है, ऑलरेडी प्रूफ्ड है वो, है ना, स्पेशल केस है। ऐसे ही बच्चा यहां पर सी कॉमा सी का भी अपन को नहीं लेना है प्रूफ, ठीक है। तो फिर मेन चीज क्या है, मेन चीज यहां है बेटा कि ए कॉमा बी है, A comma B है, ठीक है सर, ए कॉमा बी, तो फिर अब मुझे इसका ऑपोजिट बी कॉमा ए चाहिए भैया। I want B comma A, that's it. मुझे क्या चाहिए? बी कॉमा ए। यार बी कॉमा ए कहीं है ही नहीं है भाई। अगर ए कॉमा बी है तो फिर I want A comma B का उल्टा बी कॉमा ए ऑल्सो। अगर बी कॉमा ए यहां रहा इस रिलेशन में है तो भाई इस रिलेशन को फिर अपन आगे और चेक करेंगे। तो भैया ना ही इसका उल्टा है, that is इसका उल्टा क्या चाहिए था बेटा, बी कॉमा ए नहीं है इस रिलेशन में, इस रिलेशन में बी कॉमा ए नहीं है, ठीक है, B comma A does not belong to relation R. बेटा बी कॉमा सी का उल्टा क्या होगा, सी कॉमा बी, ये भी नहीं है, सी कॉमा बी ये भी इस रिलेशन में बिलोंग नहीं कर रहा है, नॉट बिलोंग्स टू आर. बेटा ए कॉमा सी का उल्टा क्या होगा, सी कॉमा ए, वो भी यहां नहीं है, सी कॉमा ए, ठीक है सर, सी कॉमा ए ये भी बिलोंग नहीं कर रहा है, काहे में, दो does not belongs in R. बेटा एक भी ऐसा तुम्हें कोई भी कंपोनेंट मिल जाए, कोई भी ऑर्डर्ड पेयर मिल जाए जिसका सिमेट्रिक अवेलेबल ना हो, सिमेट्रिक बोले तो ऑपोजिट उल्टा, तो बोल देना वो सिमेट्रिक रिलेशन नहीं है। तो यहां क्या लिख दिया अपन ने भैया, ये दिया हुआ रिलेशन हमें सिमेट्रिक नहीं लग रहा है, this is not symmetric relation, ठीक है सर। अब बचा तीसरा, third relation. Sir third relation कौन सा? सर थर्ड रिलेशन ट्रांजिटिव, जो आपको बिल्कुल ताजा ताजा प्रीवियस Video में मैंने समझाया है, है ना बेटा। देखो यार, किसी भी चीज को क्वालिटी से अगर आपको समझना है तो उसको समय देना पड़ेगा। मेरा मानना है कि जल्दबाजी में ना मैं आपको समझा पाऊंगा ना आप समझ पाओगे। ये क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ की मैथमेटिक्स पढ़ रहे हो भाई तुम, बहुत क्रिटिकल होती है, बहुत दिमाग को फ्री करके समझना पड़ता है और समझाना पड़ता है। और अगर यहां पर टाइम लिमिट लग जाए कि भैया आपको एक घंटे में ही समझाना है या आपको एक घंटे में ही समझना है, तो भाई वो मुश्किल हो जाता है, फिर फिर क्वालिटी खराब हो जाएगी, है ना। इसलिए तरीके से तमीज से पढ़ो। अभी बहुत टाइम है, ऐसा नहीं है कि दो महीने बाद तुम्हारे एग्जाम्स हैं या फाइनल बोर्ड्स एग्जाम आ गए। तरीके से दो घंटे डेली मेरे साथ Maths पढ़ोगे, तुम्हारा सिलेबस बहुत सटीक टाइम पे कंप्लीट होगा। तसल्ली से वीडियोस देखो, तुम्हें हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, तुम कहीं नहीं जाओगे। थोड़ा जल्दी देखना है तो स्पीड बढ़ा लेना Video का, खत्म, दैट्स इट. ठीक है दोस्त, यस सर। तो दोस्त अब अपन चलते हैं तीसरी कंडीशन पे। तीसरी चीज क्या है सर? सर तीसरा है ट्रांजिटिव। क्या है दोस्त? ट्रांजिटिव, ठीक है, ट्रांजिटिव रिलेशन। ये तो आपने अभी प्रीवियस Video में ही, ताजी ताजी Video में ही सीखा होगा, ठीक है। तो सर ट्रांजिटिव रिलेशन क्या होता है? चलो भैया इनकी भी परिभाषा लिख दी जाए, ठीक है सर। क्या है? अगर x रिलेटेड है y से, अगर x रिलेटेड है y से, ठीक है, एंड Y related है Z से, तीन है ना, तीन अभी बताऊंगा आपको कौन है x कौन है y कौन है z, ये तीनों ही ए के ही कंपोनेंट्स हैं। तो यहां पर फिर हमें देखना पड़ेगा कि भैया y और y सेम हो गए। देखो भाई ये हो गया अपना x कॉमा y है ना, x कॉमा y किसको बिलोंग कर रहा है, रिलेशन में, बिलोंग टू रिलेशन R, ठीक है सर। ये क्या हो गया बेटा, y कॉमा z किसको बिलोंग कर रहा है, बिलोंग कर रहा है रिलेशन R। अब तुम खासियत देखो, यहां एक बात की स्पेशलिटी देखो कि x के बाद यहां y आ रहा है, ये y पे खत्म, दूसरा वाला y पे शुरू। अगर ऐसी कनेक्टिविटी मिल जाए तो इसको काट देना, फिर तुम्हें चेक करना पड़ेगा x कॉमा z है कि नहीं। तुम सीख चुके हो प्रीवियस वीडियो में, अभी मैं डिटेल में यहां नहीं सिखा पाऊंगा, नहीं तो टॉपिक से भटक जाएंगे। अभी टॉपिक अपन Equivalence Relation पढ़ रहे हैं, तो अपन क्या बोलेंगे कि सर अगर ये है और हमें ये भी मिल गया, अगर मिल गया कनेक्टिविटी मिल जाती है, तो अपन क्या कहेंगे, दिस इंप्लाइज कि हमें, दिस इंप्लाइज नहीं, this gives, this should give x comma z should belong to R. अगर ऐसी कंडीशन आ गई तो ट्रांजिटिव है, तो ट्रांजिटिव है। जैसे यहां देखो, ठीक है, यहां देखते हैं सर, ठीक है, इसको तो बिल्कुल भी इंपॉर्टेंस मत दो, ट्रांजिटिव में सेम सेम को बिल्कुल भी इंपॉर्टेंस मत दिया करो, हटाओ। Same same A A equal equal, B B equal equal, C C B equal equal, इनको देखो ही मत यार, देखो ही मत। मेन यहां देखो सर, जैसे ए कॉमा बी, ये बी पे खत्म हो रहा है, एक्स कॉमा वाई मान लो, ठीक है। अब ये बी कॉमा सी, ये वाई कॉमा जेड, देखो ये हो गया अपना एक्स, ठीक है, ये हो गया अपना वाई। <clears throat> अब बी अगर वाई है तो बी यहां भी वाई कहलाएगा, वाई, और ये हो गया अपना जेड, ठीक है। अब ये वाई और वाई ये सेम है, देखो बी और बी ये सेम है, तो बी और बी को छोड़ दो, काट दो, हटाओ, बचा ए और सी। ए कॉमा सी ढूंढो यार, यहां है कि नहीं है। सर ए कॉमा सी तो यहां दिख गया, अरे भाई बहुत बढ़िया, बधाई हो, ए कॉमा सी अपन को दिख गया, बधाई हो, खत्म, ठीक है। तो इसका मतलब ये वाला क्या हुआ सर, ये रिलेशन ट्रांजिटिव हो गया। तो हम यहां क्या लिखेंगे दोस्त, हम यहां लिखेंगे यस, हम यहां लिखेंगे यस। एक चीज और लिख देना, for all x comma y comma z, जो एक्स और वाई और जेड है ये क्या है सर, ये बिलोंग करेंगे सेट ए से, ये सेट ए के ही हिस्से होंगे, सेट ए के ही पार्ट होंगे, ठीक है सर। अब आगे देखते हैं सर, तीनों समझ लिए, रिवाइज कर लिया, बिल्कुल कर लिया सर। अब सुनो Equivalence Relation, डेफिनेशन आपके सामने लिखी है, आपने पढ़ लिया होगा। देखो यार, कोई भी ऐसा रिलेशन, कोई भी ऐसा रिलेशन, जैसे मैंने इस रिलेशन की बात कर दी, कोई भी ऐसा रिलेशन अगर वो रिलेशन क्या हो सर, रिफ्लेक्सिव भी हो, ठीक है, क्या हो सर, रिफ्लेक्सिव भी हो, ठीक है सर। अगर वही रिलेशन सिमेट्रिक भी हो, सिमेट्रिक रिलेशन वाली कंडीशन भी फॉलो करे, एज वेल एज ट्रांजिटिव भी हो, ट्रांजिटिव भी हो, तो भैया बबुआ जी फिर हम उसको क्या बोलेंगे? हम बोलेंगे उस रिलेशन को कि ये रिलेशन शक्तिमान है, ये रिलेशन तो शक्तिमान बन गया, ट्रांजिटिव भी है, सिमेट्रिक भी है, रिफ्लेक्सिव भी है, मतलब ये रिलेशन क्या हो गया भैया? ये रिलेशन हो गया Equivalence Relation. समझ में आया? बुद्धि में घुसा कि नहीं घुसा भाई? This is equivalence relation, एक ऐसा रिलेशन जो तीनों टाइप्स के रिलेशन की कंडीशन को फॉलो कर रहा है, सिमेट्रिक भी है, रिफ्लेक्सिव भी है और ट्रांजिटिव भी है। तब हम जाके उस रिलेशनशिप को क्या बोलेंगे कि भैया ये रिलेशन जो ऑन सेट ए है, मतलब ए क्रॉस ए पर जो भी रिलेशन दिया गया है, ये एक कौन सा रिलेशन है? Equivalence relation. अब ये रिलेशन जो मैंने दिया है आपको, क्या ये इक्विवेलेंस है? सर ये रिलेशन जो है ये आर, ये रिफ्लेक्सिव तो है, ट्रांजिटिव भी है, पर ये सिमेट्रिक नहीं है sir, this is not symmetric. देखो सिमेट्रिक वाले में नो लिख दिया कि चलो भैया रिफ्लेक्सिव है, ट्रांजिटिव है, पर सिमेट्रिक नहीं है। मुझे तीनों पे टिक चाहिए, रिफ्लेक्सिव भी हो, सिमेट्रिक भी हो, ट्रांजिटिव भी हो। ये तीनों तो नहीं कर रहा है फॉलो, और अगर ये तीनों नहीं है, तीनों टाइप के रिलेशन के फॉर्मेट को फॉलो नहीं कर रहा है दोस्त, तो फिर तेल लेने जाने दो, नहीं है ये Equivalence Relation. क्या sir? Given relation is not equivalence. ठीक है, ये तो Equivalence Relation की अपन को परिभाषा लिख दी है मैंने यहां पर, आप कॉपी कर सकते हो। यहां पर ये जो दिया है ना, देखो बेटा जल्दी से, यहां ये जो दिया है ना, therefore R here is not equivalence, R here is not equivalence relation, खत्म। ठीक है, डन सर। इसका स्क्रीनशॉट ले लो। Equivalence Relation का आपको बेसिक पूरा समझा दिया है डिटेल में। I hope आपको 110% Equivalence Relation का समझ में आ गया होगा। ठीक है भाई, चलो आगे चलते हैं, दूसरी स्लाइड समझते हैं। दूसरी स्लाइड पे क्या लिखा हुआ है भाई सर, क्या क्या दिया हुआ है, क्या क्या इंफॉर्मेशन नॉलेज दी गई है। चलो भैया पढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड। Equivalence Relation से ही अपन को डिटेल में और पढ़ना है, अभी एक आध स्लाइड्स और पढ़ेंगे, ठीक है, ध्यान से पढ़ेंगे, टेंशन नहीं लो। हर एक एग्जाम्पल जो कुछ दिया गया है यहां एक्सप्लेन किया जाएगा तरीके से। जो कुछ मैं लिख रहा हूं वो भी आप लिखो, जो कुछ आपको लिखा हुआ मिल रहा है पॉज करो और पॉज करके वीडियो को पॉज करके खुद लिखने की कोशिश करो, प्रयास करो। आगे पढ़ते हैं। देखो भाई, क्या कह रहा है? Equivalence relation defined on a set, equivalence relation R है, ठीक है, काहे पे है भैया? डिफाइंड ऑन आ सेट, एक सेट पे डिफाइंड नहीं होता सर, उसको बोलते हैं सेट ए टू ए, ठीक है, यानी ए क्रॉस ए आप कह सकते हो, जो रिलेशन चल रहा है वो सेम सेट पर है, that is A cross A, ठीक है सर, है ना। इसकी मीनिंग पता होनी चाहिए बच्चों को कि भैया ऑन अ सेट का मतलब क्या है, ठीक है। In mathematics is a binary relation that is, यहां से पढ़ना शुरू करो, that is reflexive, ऐसा रिलेशन जो रिफ्लेक्सिव हो, कॉमा सिमेट्रिक हो एंड ट्रांजिटिव, ठीक है, ये रिफ्लेक्सिव भी हो, सिमेट्रिक भी हो, ट्रांजिटिव भी हो, ठीक है sir. A binary relation over the set A and B is a subset of the Cartesian product this and this consisting of elements of form this such that this, ये आपको A cross B के बारे में बता दिया गया। यहां से लेकर यहां तक आपको कुछ भी खास नहीं, स्पेशल नहीं बताया गया है। यहां से लेकर यहां तक आपको एक A cross B के बारे में, रिलेशन के बारे में बताया गया। मैं फिर से आपको रिवाइज करा देता हूं जो इन्होंने कहा, कुछ खास नहीं है, पुराना लेकर इन्होंने रिवाइज करा दिया आपको। देखो वो ये कह रहे हैं कि एक जो बाइनरी रिलेशन होता है, जो रिलेशन होता है वो ए क्रॉस बी, जो भी ए क्रॉस बी है ना, जो भी ए क्रॉस बी है वो बहुत बड़ा सा सेट आएगा, बहुत सारे एलिमेंट्स आएंगे, है ना, बहुत सारे एलिमेंट्स आएंगे। इन एलिमेंट्स में से अगर आप किसी भी रिलेशन को बनाना चाहते हो, कोई रिलेशन चाहते हो कि ए क्रॉस बी से मैं एक रिलेशन बना दूं, तो किसी भी एलिमेंट को उठा के उसका सेट बना दो। तो रिलेशन क्या होता है सर? रिलेशन होता है सबसेट। काहे का सबसेट होता है? कार्टेशियन प्रोडक्ट का, ठीक है। बहुत छोटी सी चीज है। रिलेशन क्या होता है? कार्टेशियन प्रोडक्ट का सबसेट, ठीक है। थोड़ा स्पीड में पढ़ाऊंगा इस बार क्योंकि ये तो ऑलरेडी रिवाइज्ड है, लेकिन यहां पर दे दिया गया है तो दोबारा से आपको पढ़ा देता हूं। देखो अपन ने क्या करा, एक सेट ए ले लिया बेटा वन कॉमा टू, ठीक है, और एक बी सेट ले लिया जिसको मैंने लिख दिया एक्स कॉमा वाई, ठीक है सर। अब मैंने कहा कि बेटा ए क्रॉस बी निकालो जरा, तो ए क्रॉस बी पे तुम लोग पहुंच गए और तुम लोग को ए क्रॉस बी निकालना बहुत अच्छे से मैंने सिखा दिया है। A cross B one, A के फर्स्ट एलिमेंट से शुरू होगा, ठीक है, ये जाएगा इसके साथ पेयर, ये जाएगा इसके साथ पेयर बनाएगा, ठीक है सर। तो one comma x one comma y, one comma x bracket close, फिर दूसरा आएगा one comma y bracket close, ठीक है सर, ये हो गया। अब सेकंड जो टू देख रहा टू, ये जाएगा इसके साथ बनाएगा two comma x two comma y, two comma x और ब्रैकेट टू कॉमा वाई, ठीक है सर। लो भैया हो गया, ठीक है, ये हो गया अपना Cartesian product A cross B, ठीक है। अब इन्होंने क्या कहा, इन्होंने इस लाइन से लेकर इस लाइन तक यह समझाना चाहा कि भाई यहां पर जो भी चीजें लिखी है ना, they are of the format A comma B, जो भी, जैसे ये ये पूरा का पूरा एक एलिमेंट है, ठीक है, एक एलिमेंट है ये, तो ये क्या होगा सर, ये हो जाएगा ए और ये हो जाएगा दोस्त बी, है ना, ये हो जाएगा ए, ये हो जाएगा ये वाला that is B, This is A, this is B, this is A, this is B. तो इससे ये चीज समझ में आई मुझे और आप सबको एक चीज समझ में आई। क्या समझ में आई सर? कि सर जो कार्टेशियन प्रोडक्ट होता है ए क्रॉस बी, उसमें जो ए कॉमा बी होता है, ए कॉमा बी, जो बहुत सारे ए कॉमा बी आते हैं, A comma B, A comma B, A comma B, बहुत सारे आ रहे हैं। इसमें जो ए होता है ना सर, ये जो ए होता है ना this one, ये ए कहां बिलोंग करेगा सर? ये ए बिलोंग करेगा पहले सेट ए पे। मतलब ये ए जो है ये पहले सेट वन या टू होगा, बस वन वन टू टू। देखो ए या तो वन होगा या टू होगा, बस खत्म। और जो ये बी है ना सर, जो ये बी है ना सर, ये बी कहां बिलोंग करेगा सर? ये बी बिलोंग करेगा दूसरे सेट बी में। अब मान के चलो ये ए क्रॉस ए हो जाए, ए क्रॉस बी की जगह ये ए क्रॉस ए हो जाए, तो भाई साहब ये ए भी कैपिटल ए से बिलोंग करेगा और ये बी भी कैपिटल बी से बिलोंग करेगा, क्योंकि दूसरा सेट भी यहां पर क्या हो जाएगा, ए, दूसरा सेट भी ए हो जाएगा। क्लियर है? Yes sir. अब इन्होंने इससे लेकर इस लाइन तक हमें यह बताया कि एक रिलेशन जो होता है वो सबसेट होता है किसी भी क्रॉस प्रोडक्ट का। ठीक है, सबसेट उठा लो। तो सर यहां अगर मैं कहूं कि रिलेशन बनाना है मुझे, तो सबसेट क्या होता है? सबसेट होता है एक छोटा सेट जो एक बड़े सेट में अवेलेबल हो, एक ऐसा सेट जिसके एलिमेंट्स एक बड़े सेट में प्रेजेंट हो। तो सर अगर मैं कहूं यहां पर one comma y bracket close two comma x, अब मैं कहूं कि सर ये जो रिलेशन, ये जो आर वन बनाया, जो सेट बनाया मैंने, क्या ये रिलेशन कहलाने लायक है? क्यों सर? चेक करो, क्या ये आर वन सबसेट है किसका बेटा? ए क्रॉस बी का। चेक करते हैं, चलो सर चेक करते हैं, ठीक है, चलो दोस्त चेक करते हैं। सर पहला आर वन के अंदर जो एलिमेंट है वो है वन कॉमा वाई। क्या यहाँ ए क्रॉस बी के अंदर वन कॉमा वाई है? देखो बेटा, हाँ सर वन कॉमा वाई है, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया, कॉन्ग्रेचुलेशंस। अब बेटा दूसरा चेक करो, two comma x, two comma x भी यहां पर मौजूद है। इसका मतलब इसके दोनों terms A one comma y और टू कॉमा एक्स, ये पूरा पूरा एक है बेटा, एक और एक दो टर्म्स हैं, ये दोनों मेंबर्स इस बड़े ए क्रॉस बी के अंदर मौजूद है। इसका मतलब ये पूरा आर वन जो है ना ए क्रॉस बी के अंदर समा गया, मतलब छोटा सेट सबसेट कहलाएगा। R one is a subset of A cross B, और जो ए क्रॉस बी का सबसेट होता है वही रिलेशन कहलाता है। बस यहां से लेकर यहां तक यही बताया गया है आपको कि सर एक बाइनरी रिलेशन, एक relation over set A and B क्या होता है sir? Is a subset, is a subset of Cartesian product A cross B. A cross B का सबसेट होगा रिलेशन, ठीक है, of the form A comma B such that A belongs to A, B belongs to B, खत्म, that's it. ठीक है, क्लियर है? यस और नो? यस सर। स्क्रीनशॉट ले लो, फिर इसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल जो नीचे लिखा हुआ है वो अपन कंप्लीट करेंगे, ठीक है। सो स्क्रीनशॉट ले लो और इसको जल्दी से रीड कर लो यार, बढ़िया मजा आएगा आगे।
हाँ भाई ठीक है, इतना क्लियर है। अब अपन आगे की लाइन पढ़ते हैं भैया, यहां से पढ़ेंगे अपन, आप वेरी कॉमन से लेकर, ठीक है, आप वेरी कॉमन से लेकर पढ़ेंगे। इसको इरेज कर रहा हूं मैं, ठीक है sir. A very common example of a very common and easy to understand example of an equivalence relation is the equal to relation, which is reflexive, symmetric and transitive. ये समझेंगे, इसमें भी अपन को 10 से 15 मिनट देने पड़ेंगे। समझो बेटा, ठीक है सर, समझाओ सर, ठीक है, सुन दो, सुन लो बेटा कहानी Equivalence Relation की। अपन को हेडिंग में लिखना है इक्वल टू। कौन सा रिलेशन बनाना है सर? इक्वल टू रिलेशन, ठीक है, ठीक है, इक्वल टू रिलेशन बनाना। सुनते जाना कैसे स्टार्ट करते हैं, नहीं तो आप समझ ही नहीं पाओगे। <clears throat> मान के चलो हमारे पास एक सेट ए है और उसके अंदर हमारे पास है भाई साहब x comma y comma z। तीन व्यक्ति हैं। कौन है सर? तीन व्यक्ति हैं, एक का नाम है x, एक का नाम है y, एक का नाम है z, ठीक है, तीन व्यक्ति हैं। इक्वल टू वाला आपको प्रीवियस Video में भी मैंने समझाया था, याद करो। तीनों व्यक्तियों के पास हमने ऐसा सेट बनाया, ऐसा सेट बनाया, ठीक है, बहुत गौर से सुनना बेटा, ध्यान से सुनना, यस सर, ध्यान से सुना। अब यहां पर हमने क्या करना है, गौर से सुनिए बेटा प्लीज। यहां पर हमने क्या करना है, मान के चलो x के पास भैया रुपया 10 है, कितने हैं? रुपए 10। इसको एक और ले लेते हैं, x comma y comma z comma a, नहीं कॉमा v ले लेते हैं, ठीक है, चार मेंबर ले लेते हैं, ठीक है। ध्यान से सुनना बेटा, मजा आएगा आपको। ये x के पास 10 रुपए हैं, y के पास 15 रुपए हैं, z के पास 10 रुपए हैं और v के पास 20 रुपए, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है सर, डन, 100% डन, ठीक है। ये अपन ने ऐसे ही मान लिया कि भैया x जो बंदा है उसके पास 10 रुपए हैं, इसके पॉकेट में 15 रुपए, इसकी पॉकेट में 10 रुपए, इसकी पॉकेट में 20 रुपए। अब फोकस होना चाहिए इक्वल टू, ठीक है सर, इक्वल टू नामक चीज पे फोकस होना चाहिए दोस्त। अब सबसे पहला काम होगा कि सर हो ना हो ए क्रॉस ए तो बना होगा, बिल्कुल बना होगा भैया, बिना ए क्रॉस ए के कुछ काम ही नहीं होगा, बिना कार्टेशियन प्रोडक्ट के कुछ काम ही नहीं होगा। बहुत सारे एलिमेंट्स आएंगे सर, बहुत सारे एलिमेंट्स आएंगे, सीरियसली। कितने आएंगे चलो बताओ, ए क्रॉस ए के अंदर कितने एलिमेंट्स आएंगे, ये भी मैंने आपको सिखाया है, चलो रिवाइज कर लेते हैं, जब मौका मिलेगा तब रिवाइज कराऊंगा बेटा मैं तो। तो सर कुछ नहीं होता, ए के अंदर कितने एलिमेंट्स हैं, number of elements in A, sir 4 elements हैं, ठीक है। दूसरा सेट भी ए है, number of elements in second set वो भी ए ही है, कितने हैं सर, 4 एलिमेंट्स हैं। बेटा इसको बोला जाएगा पी, इसको बोला जाएगा क्यू। फॉर्मूला होता number of elements in A cross A या ए क्रॉस बी जो भी है, इन A cross A, that is N bracket A cross A क्या होता है दोस्त? P इंटू क्यू, खत्म। That is four into four यानी सिक्सटीन, सिक्सटीन एलिमेंट्स आएंगे इस ए क्रॉस ए के अंदर। कितने? सोलह एलिमेंट्स, सोलह मेंबर्स आएंगे दोस्त, सोलह ऑर्डर्ड पेयर्स आएंगे। ठीक है, मैं ओपी लिख दे रहा हूं, सोलह ऑर्डर्ड पेयर्स आएंगे और ये सोलह ऑर्डर्ड पेयर्स क्या होंगे? इस पूरे ए क्रॉस ए के मेंबर्स कहलाएंगे। ठीक है सर, क्लियर है? इसको मैं इरेज कर रहा हूं। अब इसी के बेसिस पे अगर मैं कहूं बेटा नंबर ऑफ रिलेशंस बताओ कितने बना पाओगे, तो नंबर ऑफ रिलेशन का भी फॉर्मूला होता, वो होता टू की power P Q. P Q अपना सिक्सटीन है, यानी टू की पावर सिक्सटीन रिलेशंस बन जाएंगे, क्योंकि number of relations is number of subset, है ना, जितने सबसेट उतने ही रिलेशंस। ठीक है सर, आगे चलते हैं सर, इसको इरेज करते हैं। ठीक है, <clears throat> गया। नेक्स्ट, अब क्या करें सर? कुछ नहीं, अब अपन यहां रिलेशन बनाएंगे सिक्सटीन मेंबर्स। ठीक है, अब रिलेशन स्टैब्लिश करने की कोशिश करते हैं। और रिलेशन कैसा बनेगा? रिलेशन के बारे में ऊपर लिखा हुआ है इक्वल टू, ऐसे रिलेशन बनाओ कि इक्वल टू इक्वल टू हो जाए। ठीक है सर, ध्यान देना जरा। ठीक है, अब यहां पर अपन ने ए में क्या लिखा? ए में लिखा बेटा अपन ने x comma y comma z comma v। ठीक है सर, और दूसरे ए में क्या लिखा? X comma y comma z comma v। ठीक है सर, ध्यान देना जरा। देखो रिलेशन होगा ए क्रॉस ए का मेंबर। ठीक है सर, अब देखो अगर मैं कहूं x और x, देखो x का जब अपन क्रॉस करेंगे तो x comma x, x comma y, x comma z, x comma v, ये चारों आएंगे, है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई में। ठीक है, अब चारों नहीं लिखना है अपन को, अपन को एक ऐसा रिलेशन बनाना है जिसमें सिर्फ और सिर्फ इक्वल टू वाला सिस्टम हो। ठीक है सर, देख लेते हैं। तो अपन रिलेशन बनाते हैं इक्वल टू वाला सिस्टम तो x कॉमा x के साथ रहेगा। क्यों रहेगा सर? यहां पर जो x है उसके पास भी दस रुपए, यहां पर जो x है उसके पास भी दस रुपए, तो भैया x कॉमा x इक्वल है। ठीक है भैया, हो गया इक्वल, कॉमा। ठीक है, कॉमा। अब x कॉमा y आएगा क्या? Y के पास पंद्रह है, x के पास दस है, मतलब ये दस वाला है, ये पंद्रह वाला है, सेम सेम है ही नहीं है, नहीं आएगा, छोड़ दो। ठीक है, x कॉमा z, x के पास दस, z के पास दस, परफेक्ट है, x कॉमा z लिख दो भैया, x कॉमा z लिख दिया। ठीक है सर, ठीक है, ये भी दस, ये भी दस, ये भी टेन वाला, ये भी टेन वाला। ठीक है सर, अब x कॉमा v आएगा क्या? X कॉमा v, देखो x है दस वाला, v है बीस वाला, सर इक्वल इक्वल है ही नहीं है, छोड़ दो, नहीं चाहिए। तो x का सेटिंग हमने इनके साथ करा दिया, चारों के साथ, बस चारों नहीं लिखे। क्यों नहीं लिखे? क्योंकि चारों ये वाली कंडीशन फॉलो नहीं कर रहे थे। ठीक है सर, छोड़ दो, x का काम हो गया तमाम भैया, x को छोड़ दो। ठीक है सर, अब बात करेंगे y।
अब बात करते हैं वाई। वाई पे क्या भैया, वाई का क्वांटिटी क्या है? रुपीस नहीं मानो, सिर्फ क्वांटिटी मान लो कि वाई पे क्वांटिटी क्या है सर। वाई पे क्वांटिटी है 10, यानी 10 स्टिक्स मान लो, 15, 15 स्टिक्स मान लो, 15 चॉकलेट्स मान लो, जो भी है कि वाई 15 चॉकलेट्स है। अब वाई का जब सिस्टम इनके साथ कराएंगे तो वाई कॉमा एक्स आएगा, वाई कॉमा वाई आएगा, वाई कॉमा जेड आएगा, वाई कॉमा वी आएगा। लेकिन इन चारों में से y comma x, y comma y, y comma, इन चारों में से सिर्फ वही लिखेंगे जो इस वाले रिलेशन को सेटिस्फाई कराएं, इक्वल टू वाला। तो सर y कॉमा एक्स तो नहीं आने का, क्यों नहीं आने का? Y कॉमा एक्स होगा 15 कॉमा 10, कि भैया y के पास 15 चॉकलेट्स हैं, x के पास 10 चॉकलेट्स हैं, तो ये तो आने से रहा, ठीक है, छोड़ो इसको। अब y कॉमा एक्स का हो गया बाहर, y कॉमा वाई आ जाएगा सर, क्योंकि y भी 15 और y भी 15, तो y कॉमा वाई सेटिस्फाई कर रहा है, तो y कॉमा वाई आ गया sir. Next y comma z भी नहीं आएगा क्योंकि y 15 है, z 10 है। Y कॉमा v भी नहीं आएगा क्योंकि y 15 है और v 20 है, छोड़ दो, नहीं आएगा, ठीक है। अब इसके बाद सर अपन z पे कर लेते हैं, क्या z का हिसाब किताब देख लेते हैं भैया, z का हिसाब किताब क्या है। ये आ गया z भाई, ठीक है। Z कॉमा एक्स, हाँ आ जाएगा। Z कॉमा एक्स इसलिए आएगा सर क्योंकि z भी क्या है, 10 चॉकलेट्स हैं और x भी क्या है, 10 चॉकलेट्स हैं, तो z कॉमा एक्स आ जाएगा, z कॉमा एक्स आ जाएगा, ठीक है। ये मान लो कि z एक बॉक्स है जिसके अंदर 10 चॉकलेट्स हैं, x एक बॉक्स है जिसके अंदर 10 चॉकलेट्स हैं, इक्वल इक्वल है, लिख दिया। फिर z के बाद x हो गया, z के बाद y, z y, z comma y नहीं होगा सर, z है 10, y है 15, इक्वल है ही नहीं है, तो z कॉमा y नहीं आएगा, z कॉमा z आ जाएगा, 15 15 10 10 आ जाएगा, z कॉमा z आ जाएगा, ठीक है सर। उसके बाद क्या आएगा, z कॉमा v नहीं आएगा, अलग अलग है, z अलग है और v अलग है, z 10 है, v 20 है, नहीं आएगा। अब z की बारी खत्म। अब बात कर लेते हैं सर v की, v कॉमा x नहीं आएगा, v किसी के साथ नहीं आएगा, v सिर्फ खुद के साथ आएगा। मैं बताता हूं क्यों, क्योंकि सर v क्या है, v है 20 चॉकलेट्स वाला हिसाब किताब, v क्या है 20 चॉकलेट्स वाला, तो दिस कॉमा दिस नहीं आएगा क्योंकि ये 20 है, ये 10 चॉकलेट्स हैं, बराबर बराबर है ही नहीं है। V कॉमा वाई नहीं आएगा, ये 20 चॉकलेट्स हैं, ये 15 चॉकलेट्स हैं, बराबर नहीं है। V कॉमा z ये 20 चॉकलेट्स हैं, ये 10 चॉकलेट्स हैं, नहीं आएगा इक्वल। V कॉमा v ये 20 है, ये 20 है, तो इसका मतलब v कॉमा v यही आएगा। ये बन गया हमारा ऐसा रिलेशन जो इक्वल टू वाली कंडीशन को, इक्वल टू वाले रिलेशन को पूरी तरह से फॉलो कर रहा है। अब यहां पर इन्होंने कहा कि जो इक्वल वाला रिलेशन होता है वो 100% इक्विवेलेंस होता है। क्यों होता है इक्विवेलेंस? क्योंकि वो रिफ्लेक्सिव भी होगा, सिमेट्रिक भी होगा, ट्रांजिटिव भी होगा। चलो चेक कर लेते हैं, ठीक है, चलो भैया चेक कर लेते हैं। चलो नंबर 1 रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव क्या होता है सर? सर रिफ्लेक्सिव होता है कि जो सेट था, कौन सा सेट था? सेट ए था, ए के अंदर था X Y Z V, sir सबके हम शक्ल मौजूद होने चाहिए, सबके, है ना। रिफ्लेक्सिव क्या कहता है कि भाई अगर हमारे पास ए सेट के अंदर एक्स है तो एक्स कॉमा एक्स होना चाहिए, ये है एक्स कॉमा एक्स, वाई है वाई कॉमा वाई होना चाहिए, ये है वाई कॉमा वाई, जेड है जेड कॉमा जेड होना चाहिए, वी है वी कॉमा वी होना चाहिए, चारों हैं। रिफ्लेक्सिव तो है सर ये, है ना, ये रिफ्लेक्सिव तो है, तो अपन ने लिख दिया यस। क्यों है सर? क्योंकि इसके अंदर x comma x भी है, y comma y भी है, है ना। अपन ने क्या लिख देना है, because इसके अंदर सर हमारे पास a comma a मौजूद है। A comma a क्या है? A comma a मौजूद है for R, for all a belongs to A. सारे a, ये देख रहे हो जितने भी a हैं जो कैपिटल A के अंदर बैठे हुए हैं, कैपिटल A के अंदर कौन बैठा? X बैठा, वो छोटा a बन गया। तो a comma a मतलब x comma x, हाँ है, है ना, a comma a। अब a जो है वो सेट A के अंदर मौजूद है, कौन है? Y। अब y a बन जाएगा, y comma y, तो y comma y, y comma y sir ये है। ऐसे ही z comma z, z comma z, v comma v, v comma v है सर। नेक्स्ट अब दूसरा देखते हैं रिफ्लेक्सिव के अलावा कौन सर? सिमेट्रिक। ठीक है, अब सिमेट्रिक की बात कर लेते हैं। <clears throat> सिमेट्रिक रिलेशन है तो सर सिमेट्रिक क्या होता है? सिमेट्रिक होता है भैया अगर a comma b है तो उसका उल्टा b comma a भी उस रिलेशन में होना चाहिए। ठीक है सर, चलो चेक कर लेते हैं। <clears throat> गौर से सुनना सर, ये बहुत गौर से सुनना, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव में सेम सेम वालों को इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती, मैं फिर बोल रहा हूं ध्यान देना, ठीक है। तो ये जो x comma x है इसको फिलहाल आप आउट कर दो, y comma y out कर दो, z comma z out कर दो, ठीक है, और v comma v को भी आउट कर दो। ये अपने ऑलरेडी सेलेक्टेड हैं यार, स्पेशल केसेस हैं ये तो, ये तो बहुत ब्रिलियंट बच्चे हैं जो ऑलरेडी सेलेक्ट हो जाते हैं, ये तो सेलेक्टेड हैं। काहे में सेलेक्टेड हैं सर? सिमेट्रिक में सेलेक्टेड है और, और ट्रांजिटिव में भी सेलेक्टेड है, ठीक है। अब बचा x comma z, x comma z का उल्टा z comma x, देखो z comma x है, हाँ सर z comma x है, x comma z का उल्टा z comma x है, बाकी सब सेलेक्टेड है। इसका मतलब ये क्या हुआ सर? ये हो गया अपना सिमेट्रिक। क्या हो गया बेटा? सिमेट्रिक। तो अपन क्या लिखेंगे दोस्त? अपन लिखेंगे सर कि अगर हमारे पास a comma b, हमारे पास a comma b belong कर रहा है R में, है ना, तो फिर हमारे पास, तो फिर हमारे पास b comma a भी आर में बिलोंग करना चाहिए और ये कर रहा है, तो ये क्या है? यस सर, ये भी कंप्लीटली फॉलो हो रहा है। ठीक है भाई, अब बात करते हैं अपन क्या ट्रांजिटिव की। चलो let us talk about transitive. ठीक है, ट्रांजिटिव की बात कर लेते हैं। ट्रांजिटिव में भी खेल ऐसा है कि आप X X, Y Y, Z Z, V V, इनको, इनको, इनको देखना, पर इनका चेक मत करना, इनको चेकिंग में मत डालो। चेक करते ना अपन, चेकिंग में मत डालना इनको, देखो कोई दिक्कत नहीं है देखने में, पर चेकिंग में मत डालना इनको। तो ट्रांजिटिव की बात कर लेते हैं सर। ठीक है, ट्रांजिटिव में क्या है सर? कुछ नहीं, ट्रांजिटिव में बस ये है सर, सिंपल सा सिस्टम है। क्या सिस्टम है सर? सर यही कि अगर हमारे पास ए कॉमा बी है काहे में, रिलेशन में, और हमारे पास बी, ये बी पे खत्म हो रहा, अगर हमारे पास बी कॉमा सी है एक और चीज रिलेशन में, जो यहां ऑर्डर्ड पेयर में बी पे खत्म, यहां ऑर्डर्ड पेयर में बी से शुरू, अगर ये भी हमारे पास रिलेशन में है, देन हमें चेक करना पड़ेगा कि बी और बी काट दो, ए कॉमा सी भी हमारे पास रिलेशन में होना चाहिए, तब जाके हमारे पास हम कह सकते हैं कि ये ट्रांजिटिव है। तो चेक करो जरा यहां पर क्या गेम हो रहा है। ठीक है सर, यहां का गेम जो है x कॉमा एक्स को चेक नहीं करेंगे, y कॉमा वाई को चेक नहीं करेंगे, z कॉमा z को भी और v कॉमा v को चेक नहीं किया जाएगा, चेक नहीं करा जाएगा। देखो ऐसा नहीं कह रहा हूं मैं कि देखो ही नहीं, बस चेकिंग में नहीं आएंगे, इनको चेक करने की जरूरत नहीं है, ये ऑफिसर्स लोग हैं, है ना, इनको चेकिंग की जरूरत नहीं है, ऐसे हाथ उठा के चेक नहीं कराएंगे ये पूरी बॉडी, ये ऑफिसर्स लोग हैं, ये ऑलरेडी एंटर कर जाएंगे। ठीक है, आगे देखते हैं। अब बचा x comma z, z comma x। तो सर जो x कॉमा z है और जो z कॉमा x है सर, ये काहे पे खत्म हो रहा है? देखो ये काहे पे खत्म हो रहा है, x कॉमा z, ये z पे खत्म हो रहा, ये काहे पे शुरू हो रहा है, ये z पे शुरू हो रहा। कॉमन कॉमन को कट करो, हमें क्या देखना है, हमें x कॉमा x देखना है, हमें x कॉमा x देखना है और x कॉमा x ऑलरेडी यहां मौजूद है, यहां अवेलेबल है, तो ये क्या हो गया, ये हो गया ट्रांजिटिव। क्या हो गया? ट्रांजिटिव, क्योंकि यहां ट्रांजिटिव की कंडीशन फॉलो करा दी गई है, तो अपन क्या लिखेंगे, यस दिस इज ट्रांजिटिव। और बेटा जब ये रिफ्लेक्सिव भी यस है, सिमेट्रिक भी यस है, ट्रांजिटिव भी यस है, तो ये इक्वल टू वाला रिलेशन क्या होता है सर? ये इक्वल टू वाला रिलेशन होता है Equivalence Relation. क्या होता है बेटा? Equivalence relation. ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। जल्दी से कॉपी कर लो, फिर अपन चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। ठीक है भाई, डन सर। तो चलो यार बच्चा नेक्स्ट स्लाइड पे चला जाए, इसको इरेज किया जाए और चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। ये रही नेक्स्ट स्लाइड, बहुत ज्यादा कुछ लिखा हुआ है, पर अब आपको ये सारी की सारी चीजें 100% समझ में आ जाएंगी, क्योंकि आपने शुरू शुरू की दो स्लाइड्स में पूरी जान लगा के पढ़ लिया है। आप समझ गए Equivalence Relation है क्या। ठीक है, पढ़ो बेटा।
A relation in maths for real number R defined on a set is the is said to be equivalence. एक रिलेशन मैथमेटिक्स में जो किसी सेट आर पर रियल नंबर्स में है, कोई सेट आर पर है, सेट ए पर है, वो इक्विवेलेंस तब कहलाएगा if and only if, सिर्फ तब और सिर्फ तब जब वो रिफ्लेक्सिव होगा, सिमेट्रिक होगा, ट्रांजिटिव होगा। कोई नई बात नहीं है, सीख लिया, आगे बढ़ो। They are often used to group together objects that are similar or equivalent. Equivalence relation ऐसी चीज है बेटा, दिमाग में अच्छे से सेट कर लो। Equivalence relation के अंदर जितनी भी कंडीशंस आएंगी ना, ऐसे रिलेशंस आते हैं इस टॉपिक के अंदर, ऐसी कंडीशंस आती हैं, ऐसी स्थिति आती है, ऐसी सिचुएशंस आती हैं जिसमें या तो सेम सेम चीजों को ही लिया जाएगा, या सिमिलर चीजों को लिया जाएगा, या कॉन्ग्रुएंट चीजों को लिया जाएगा। मतलब बात ऐसी आएगी कि जो मेंबर्स उस, उस रिलेशन के अंदर मेंबर मौजूद होंगे ना, उस रिलेशन के अंदर जो ऑर्डर्ड पेयर होगा, उस ऑर्डर्ड पेयर के अंदर एक्स कॉमा वाई जो बैठे होंगे ना, या तो वो सेम सेम होंगे। सेम सेम का मतलब है क्वांटिटी में इक्वल, कि एक्स कॉमा वाई, भैया एक्स भी पांच, पांच साल का है, वाई भी पांच साल का है, या एक्स और वाई दोनों भाई बहन है, सिबलिंग्स हैं। कुछ ऐसी कंडीशन आपको दी जाएगी Equivalence Relation में बेटा कि आप हंड्रेड परसेंट श्योर रहोगे कि हाँ यार यहां बात बराबरी की हो रही है। यहां जो मेंबर्स हैं सेट के, कोई भी क्रॉस प्रोडक्ट करोगे तो आपको जो सेट मिलेगा उसमें ऑर्डर्ड पेयर्स होते हैं, और ऑर्डर्ड पेयर्स में ए कॉमा बी होता है या एक्स कॉमा वाई होता है। दो, दो मेंबर्स होते हैं एक पूरे ऑर्डर्ड पेयर में। जैसे आपने ये ऑर्डर्ड पेयर लिखा एक्स कॉमा वाई, है ना, ये मान के चलो आपने ए क्रॉस ए करना शुरू करा, ठीक है, फिर आपने करा एक्स कॉमा जेड, फिर आपने करा, ऐसे आप चलते गए और यहां पर कुछ मेंबर्स लिखे हुए हैं। अब ये क्या है सर, ये क्या है? ये, ये पूरा का पूरा एक मेंबर कहलाएगा इस सेट का, इस ए क्रॉस बी का। लेकिन इस मेंबर के अंदर दो छोटे छोटे से बंदे बैठे हुए हैं। ये बंदे कहां से आए भैया? ये आया है सेट ए से भाई, है ना, इस वाले सेट से, और ये दूसरा इस वाले सेट से आया है ना, y belongs to ए। तो कुल मिला के बात ऐसी हो रही कि इस सेट के अंदर से ये जो आया, इस सेट के अंदर से ये जो आया, इन दोनों में जो रिलेशन होगा ना वो कुछ बराबरी का रिलेशन होगा, तभी ये Equivalence Relation स्टैब्लिश करेंगे। बराबरी का बोले तो हो सकता बराबर बराबर एज वाले लोग हों, ये हो सकता इन दोनों के पास बराबर बराबर for example number of chocolates हो, हो सकता ये दोनों ऐसे फिगर्स हों जो कॉन्ग्रुएंट हो कि भैया ये भी सर्किल है, ये सर्किल वन, ये सर्किल टू है, ये दोनों आपस में कॉन्ग्रुएंट है। कॉन्ग्रुएंट का मतलब बिल्कुल बराबर बराबर। तो याद रखना जो शब्द, जो शब्द अपन यहां पढ़ रहे हैं, कहां चला गया भाई, अबे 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 खो गया, हाँ ये है, जो शब्द हमने यहां पढ़ा Equivalence Relation, ये आपको कहीं ना कहीं घुमा फिरा के एक ऐसी कंडीशन पर ले जाएगा जहां चीजें या तो सिमिलर होंगी या इक्विवेलेंट होंगी या इक्वल होंगी या कॉन्ग्रुएंट होंगी। समझ रहे हो? समझ गए ना बात? यस सर। तो चलो भाई, इसका अपन ने आगे पढ़ ही लिया है सारा, ये पढ़ लेते हैं। ये आपने ऑलरेडी, ये भी मैंने लिख दिया था। रिफ्लेक्सिव क्या होता है दोस्त? रिफ्लेक्सिव होता है R is reflexive if A comma A belongs to R for A belongs to capital A. ठीक है, मैं फिर से इसको एक्सप्लेन करूंगा इस, इस वाले पार्ट को, बच्चों को ये समझ में नहीं आता कि भाई कोई सेट ए है, सेट ए के अंदर मेरे पास दो एलिमेंट्स हैं, ये जो छोटा ए है ना, ये एलिमेंट्स ये भी ए बन जाएगा और ये भी ए बन जाएगा, ये है ए। मतलब हमें किसी भी सेट में ए कॉमा ए चाहिए, मतलब हमें वन कॉमा वन और बेटा हमको टू कॉमा टू चाहिए, तब जाके हम कहेंगे कि रिलेशन क्या है, रिलेशन है रिफ्लेक्सिव। आगे पढ़ते हैं सिमेट्रिक। तो सर सिमेट्रिक की क्या कहानी है? सिमेट्रिक तो और ही आसान है यार। सिमेट्रिक की कहानी ऐसी है कि अगर हमें किसी सेट में, अगर हमें किसी सेट में ए कॉमा बी मिलता है, ए कॉमा बी मिलता है कि दोस्त ए कॉमा बी सेट के अंदर है, मतलब मान के चलो हमें वन कॉमा टू मिलता है, ए और बी दोनों सेट ए से ही आ रहे हैं, ध्यान देना बेटा, है ना, हमें वन कॉमा टू मिलता है, तो फिर अगर हम इसको सिमेट्रिक मानना चाहते हैं तो इसका ऑपोजिट यानी बी कॉमा ए यानी टू कॉमा वन भी वहां मौजूद होना चाहिए। B comma A also should be there in relation. Transitive आपको अभी हाल सिखाया, पीछे है ना ट्रांजिटिव, आप जानते ही हो कि सर ए कॉमा बी और बी कॉमा सी है तो ए कॉमा सी भी हमें चेक करना पड़ेगा। ध्यान देना बेटा, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव में सेम कॉमा सेम को आप क्वालिफाई कराने के लिए लड़ाओगे नहीं, आप सेम कॉमा सेम मतलब एक्स कॉमा एक्स मतलब one comma one, two comma two, Y comma Y, Z comma Z, ये जो सेम सेम चीजें आ जाती है ना, जो सेम सेम वाले ऑर्डर्ड पेयर्स होते हैं, इनको आप सिलेक्शन दे दोगे बिना एग्जाम दिए कि भाई तुझे किसी भी चीज से गुजरने की जरूरत नहीं है, तू तो सेलेक्टेड है, काहे में, सिमेट्रिक में और ट्रांजिटिव में। ठीक है, छोड़ मत देना कि भाई भूल गए, भूलना नहीं है, बस उनको चेक नहीं कराना है, उनकी चेकिंग नहीं होगी, वो सीधे सेलेक्ट हो जाएंगे कि चल तू भी जा सिमेट्रिक में, तू भी जा ट्रांजिटिव में, बाकी चेक होंगे सब जो अलग अलग होते हैं, one comma eight, three comma two, इनका सिलेक्शन कराने के लिए इनको देना पड़ेगा पेपर, इनको देना पड़ेगी चेकिंग। ठीक है, नेक्स्ट सर, ये रहा लास्ट, इसके बाद कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे। ठीक है, तो ये आखिरी आपको यहां से लेकर पूरी की पूरी ये जो दिख रही है ना, दिस होल थिंग, ये ये आपको बिल्कुल लर्न होनी चाहिए, ठीक है। लर्न इन द सेंस इसलिए लर्न होनी चाहिए ताकि आप किसी को सिखा सको, आप किसी को पढ़ा सको, आप किसी को एक्सप्लेन कर सको कि हमारे पास जो Equivalence Relation है ये होता क्या है दोस्त। तब जाके आप ये इतना अगर आपने बता दिया तो आपका दोस्त समझ जाएगा कि हाँ यार ये बच्चा तो ये बंदा पढ़ा लिखा है, है ना। A relation R defined on set A, I hope अब आपको defined on set A, on set A का मतलब पता है, ए क्रॉस ए, ठीक है, done sir. Is called an equivalence relation if, if R, क्योंकि आर लिया था relation R, if R satisfies the following conditions, following situations, मतलब जो आर है उसको रिफ्लेक्सिव वाली कंडीशन फॉलो करनी पड़ेगी ये, उसको सिमेट्रिक वाली कंडीशन फॉलो करनी पड़ेगी ये, उसको ट्रांजिटिव वाली कंडीशन फॉलो करनी पड़ेगी ये। A comma A should be there in relation, यानी कि A comma A same comma same, तुम समझ गए होगे। जैसे यहां पर मैं तुम्हें आ, लिख दूं कि भाई अपने पास सेट ए जो है वो है x comma Y comma P, तो अब तुम समझ गए होगे कि अगर मुझे अगर मुझे रिफ्लेक्सिव रिलेशन बनाना है तो उसके अंदर क्या क्या चाहिए, क्या क्या चाहिए। अगर रिफ्लेक्सिव रिलेशन बनाना है तो उसके अंदर मुझे सेम कॉमा सेम मतलब एक्स कॉमा एक्स चाहिए, सेम कॉमा सेम मतलब वाई कॉमा वाई चाहिए ही चाहिए, सेम कॉमा सेम यानी पी कॉमा पी चाहिए ही चाहिए। एक्स्ट्रा में कुछ भी लिखा हो हमें उससे मतलब नहीं है, हमें बस ये तो चाहिए। तो ये क्या हो गया बेटा, ये हो गया अपना reflexive relation. Next symmetric relation, symmetric relation भी आपको पता है A comma B, B comma A होना चाहिए। मान के चल इसमें मैंने तुझे एक रिलेशन दे दिया और उस रिलेशन में मैंने कह दिया भाई कि वाई कॉमा पी है, मैंने कह दिया y कॉमा पी है मेरे पास, तो तुम अब इसके आगे क्या ढूंढोगे कि सर इसका उल्टा p कॉमा वाई भी होना चाहिए। अगर ऐसा रिलेशन जिसमें y कॉमा पी का उल्टा p कॉमा वाई मौजूद है, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सिमेट्रिक रिलेशन। ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव भी तुम्हें बहुत बेहतरीन तरीके से पता है, पढ़ा दिया है कि सर एक रिलेशन मान के चल बेटा मैंने तुझे दिया, क्या सर मैंने तुझे दिया बेटा x comma y bracket close y comma p bracket close. अब देख यहां पर बेटा x comma y, y comma p, ध्यान से देख लो समझ में आ जाएगा। यहां y खत्म और यहां y शुरू, तो भाई काट दो ना, काट दो। अपन क्या ढूंढेंगे, ट्रांजिटिव के लिए x कॉमा पी ढूंढेंगे। अगर यहां पर हमारे पास x कॉमा पी है तो मजे आ गए। क्यों मजे आ गए सर? यहां से y ठीक है, यहां से y ठीक है, यहां अंत में y, यहां शुरुआत में y, काट दो। X कॉमा पी होना चाहिए तो है तो x कॉमा पी, तो ये ट्रांजिटिव हो जाएगा। अब एक ऐसा रिलेशन जो तीनों फॉलो करे उसको हम बोल देंगे Equivalence Relation, ठीक है। ये ये वाला क्या है, ये वाला कौन सा रिलेशन है सर, जल्दी से देखो। ये वाला रिलेशन सिर्फ ये, सब भूल जाओ इनको, इनको सबको भूल जाओ। X comma x, y comma y, p comma p, ये है अपना कौन सा रिफ्लेक्सिव, ठीक है सर। बेटा ये अपना रिफ्लेक्सिव के अलावा ये अपना सिमेट्रिक भी है, बताता हूं। नीचे मैं इसको इरेज कर रहा हूं, इन सबको हटा रहा हूं। ये सिमेट्रिक भी है, क्यों है सिमेट्रिक बताता हूं, देखो गौर से सुनना। सिमेट्रिक की परिभाषा क्या है? सिमेट्रिक की परिभाषा है ए कॉमा बी तो बी कॉमा ए, उल्टा, ठीक है। ले भाई इसका उल्टा क्या होगा बता, एक्स कॉमा एक्स का उल्टा क्या होगा? एक्स कॉमा एक्स, ये मौजूद है, अरे ये खुद तो है, खुद ही है एक्स कॉमा एक्स का उल्टा, ठीक है। ये क्या है दोस्त? वाई कॉमा वाई, चल इसका उल्टा कर दे तो इसका उल्टा वाई कॉमा वाई होगा। ये है क्या? अरे यही खुद है भाई। सिमेट्रिक की भी परिभाषा यहां पर पूरी फुलफिल हो रही। पी कॉमा पी, तो सर ये क्या है? सर ये पी कॉमा पी है, इसका उल्टा कर दो, इस पी को यहां लिख दो, इस पी को यहां लिख दो, तो सर ये कैसा दिखेगा? पी कॉमा पी जैसा दिखेगा। क्या ये मौजूद है? अरे ये है तो, तो ये क्या हो गया? ये रिफ्लेक्सिव भी है, ये सिमेट्रिक भी है और ये ट्रांजिटिव भी है। कैसे ट्रांजिटिव है अभी बताता हूं, सुनो। ट्रांजिटिव भी है, देखते जाओ कैसे ट्रांजिटिव सर बताता हूं। देखो ट्रांजिटिव बनाने के लिए बहुत इजी है, मेरी बात सुनो। ट्रांजिटिव कहता है कि अगर आपके पास x comma y हो और आपके पास y comma z हो, तब जाके आप चेक करोगे किस चीज के लिए, x comma z के लिए, कि सर यहां पर y और y मैच कर गया तो x comma z। अब हम ढूंढेंगे, कब ढूंढेंगे? जब x comma y यहां जो अंत हो रहा है उस अंत की कहीं ना कहीं शुरुआत होनी चाहिए। सर यहां x comma x, यहां x पे अंत हो रहा है, किसी में भी x से शुरुआत नहीं हो रही, किसी पे भी x से शुरुआत नहीं हो रही, तो इसको माफ कर दिया जाएगा, ठीक है सर, ठीक है। यहां पर अंत हो रहा है y पे, बताओ क्या इसकी शुरुआत y से हो रही, क्या इसकी शुरुआत y से हो रही? नहीं हो रही सर, तो इसको भी माफ कर दिया जाएगा, ये भी सेलेक्ट हो गया। किसमें सेलेक्ट हो गया? ट्रांजिटिव में, ठीक है सर, ठीक है। इसी के साथ सर p comma p, इसका अंत p पे हो रहा है, क्या किसी भी ऑर्डर्ड पेयर की शुरुआत p से हो रही? नहीं हो रही, p से शुरुआत नहीं हो रही, p से शुरुआत, तो ये भी ट्रांजिटिव हो गया। तो सर स्पेशल केस याद है ना, स्पेशल केस कि सर अगर हमारे पास ये और ये आए तब जाके हम x comma z ढूंढेंगे अपने रिलेशन में, तब जाके x comma z ढूंढेंगे। हमारे पास सिर्फ ये है, ये है ही नहीं है कि सर x comma y तो है पर y से शुरू होने वाला कोई मेंबर ही नहीं मिल रहा, तो भाई जब यही नहीं मिलेगा तो ये कहां से ढूंढोगे तुम, अचार डालोगे क्या, है ना। तो x comma x का मतलब है ये अंत इसका x पे हो रहा, देखो भाई कोई x से शुरू हो रहा नहीं हो रहा शुरू, है ना, अंत y से हो रहा, y से शुरू हो रहा कोई, हाँ ये तो है यहां पर यहां ऐसी कंडीशन नहीं है। तो सर ये वाला भी क्या हो गया अपना, ये वाला भी क्या हो गया, ये अपना ट्रांजिटिव हो गया। तो ये एक ऐसा रिलेशन है जो हमें इक्वल इक्वल वाली चीजें दिखाता है। देख भाई equal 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 equal, तो इसको क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है, ट्रांजिटिव भी है, मतलब ये एक Equivalence Relation है। जल्दी से कॉपी कर लो सो that अपन आगे नेक्स्ट पेज पर चल चल सकें, ठीक है भाई।
ओके सर, चलो नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। उससे पहले अपन ये नीचे वाली लाइन पढ़ लेते हैं, तुमने ऑलरेडी जान रखी है। The equivalence relation involves three types of relation such as reflexive, symmetric and transitive. ठीक है, अब एग्जाम्पल्स, चार एग्जाम्पल्स हैं आई गेस, चार में से मैंने एक या दो तो आपको समझाई दिए हैं, बाकी एग्जाम्पल अपन डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, done sir. Is equal to, is equal to, अभी इक्वल टू वाला कराया, इज इक्वल टू एक ऐसा रिलेशन होता है ये इज इक्वल टू वाला, जो सिमेट्रिक भी होता है, रिफ्लेक्सिव भी होता है, ट्रांजिटिव भी होता है, और तीनों होगा मतलब इक्विवेलेंस हो गया। पढ़ बेटा, is equal to is an equivalence relation on any set of number A as for all elements A comma B comma C belongs to A. We have A equal A, A equal B, B equal A, A equal B, B equal C gives A equal C. This implies equal is reflexive, symmetric and transitive. समझाता हूं, जल्दी से इसको कॉपी करो, फिर आपको आगे की कहानी सुनाई जाएगी। ठीक है भाई, चलो भाई शुरू करते हैं इस एग्जाम्पल को और समझाता हूं तुम्हें इसका क्या मतलब है। ठीक है, ध्यान से सुनो। देखो, इज इक्वल टू, इन्होंने कहा कि हमारे पास किसी सेट ए में ए बी सी है। ठीक है सर, मान लिया सर, सेट ए में हमारे पास तीन एलिमेंट्स हैं ए कॉमा बी कॉमा सी। ठीक है सर, डन। आगे क्या है, we have A equal A. ठीक है sir, A equal A, obvious सी बात है ए खुद से तो इक्वल हो गई, ए इक्वल बी, ठीक है सर, ए इक्वल बी है, ओके ये भी सही है। बी इक्वल ए, ये हमें दे रहा है बी इक्वल ए, ऑब्वियस सी बात है बी इक्वल ए तो हो गई, जब ए इक्वल बी है तो बी इक्वल ए भी होगा। A equal B, B equal C gives A equal C. सुनते जाना, A equal B comma B equal C gives A equal C. कुल मिला के ये बताना चाहते हैं कि भाई साहब ए बी और सी तीनों कैसे ना कैसे करके आपस में कनेक्टेड है with the relation is equal to, कैसे ना कैसे करके रिलेटेड है। मतलब सर, मतलब सर, मतलब मतलब हो सकता है तीन बंदे हो इनकी एज इक्वल हो, हो सकता है तीन लोग हो इनकी एज इक्वल हो, या तीन नंबर्स हो जिनका मैग्नीट्यूड सेम हो, कुछ भी हो सकता है यार, सिंपल सी बात है। अभी मैं कह रहा हूं एजेस वाला सिस्टम बताओ, एजेस इक्वल इक्वल एजेस वाली चीजें हमें लिखनी है। फॉर एग्जाम्पल ले लो कि बराबर एजेस हैं, तो सर ए क्रॉस ए जब हम मिलाएंगे, जब ए क्रॉस ए बनाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है सर ए क्रॉस ए में हमें A comma A, A comma B, A comma C लिखना पड़ेगा। ठीक है sir, A comma A, A comma B, A comma C लिखना पड़ेगा। ये कार्टेशियन प्रोडक्ट ले रहा हूं अभी मैं, रिलेशन नहीं बना रहा हूं, ठीक है। फिर बी की बात, भाई ए क्रॉस ए में यही तो करना पड़ता है ना यार, ये तो आपको पता ही होगा ए क्रॉस ए में क्या करना पड़ेगा। भाई ए है, बी है, सी है, है ना, यहां भी ए है, यहां भी बी है, यहां भी सी है। भाई क्या होगा, ये ए क्रॉस ए करेंगे तो पहले हम इस ए को इन तीनों के साथ पेयर कर देंगे, A comma A, A comma B, A comma C. अब जब ए पेयर हो गया इन तीनों के साथ तो अब बारी होगी बी की, तो B comma A, B comma B, B comma C, ठीक है sir. B comma A, B comma B, B comma C. ऐसे सी का, सी की बारी आएगी, C comma A, C comma B, C comma C. अब सुनो मेरी बात, ए क्रॉस ए, गौर से सुनिएगा, इस ए क्रॉस ए के बारे में जो मैं बात करने वाला हूं वो आपको पता है। यूनिवर्सल रिलेशन जानते हो क्या होता, पढ़ाया है मैंने आपको। यूनिवर्सल रिलेशन एक ऐसा रिलेशन होता जो बराबर होता है ए क्रॉस ए के, बिल्कुल ए क्रॉस ए के इक्वल हो जाता है यूनिवर्सल रिलेशन। ये तो यू मैंने अपनी मर्जी से लिख दिया, यूनिवर्सल रिलेशन, ठीक है। तो सर ये ए क्रॉस ए खुद एक रिलेशन होता है, ध्यान रखना, किसका, खुद का। A cross A is a relation of itself, याद रखना बेटा, ठीक है सर। अब यहां हमें इन सारे के सारे मेंबर्स में से, इन सारे के सारे ऑर्डर्ड पेयर में से बेटा उन ऑर्डर्ड पेयर्स को सेलेक्ट करके लिखना है जो कौन सा कंडीशन फॉलो कर रहे हैं, इज इक्वल टू वाला कंडीशन फॉलो कर रहे हैं। गौर से सुनिएगा, इज इक्वल टू, ठीक है सर, गौर से सुनना सर। ए इक्वल ए तो खुद इक्वल है आपस में, ठीक है, ए इक्वल ए खुद, ठीक है, तो ए इक्वल है, this equal this, equal to वाला सिस्टम इसने फॉलो कर लिया, लिख लो सर ए कॉमा ए, टिक लगा देते हैं अपन, ठीक है, टिक लगा देंगे सर। ये इक्वल है, गौर से सुनना, सिर्फ टिक लगाएंगे, किस में टिक लगाएंगे सर, जो इक्वल इक्वल वाला, मतलब ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट आपस में इक्वल है। देखो ए इक्वल ए दिया है, टिक लगा दो सर, ये इज इक्वल टू वाले रिलेशन में आएगा, ठीक है सर। ए इक्वल बी, ए और बी इक्वल दिए हैं, तो भैया ए इक्वल बी मतलब दिस इक्वल दिस, इक्वल वाला रिलेशन ये भी फॉलो कर रहे हैं, ठीक है सर, गौर से सुनना। बी इक्वल ए मतलब बी कॉमा ए, ये भी आएगा, सो बी कॉमा ए कहां है सर, बी कॉमा ए यहां है, ये भी इक्वल इक्वल वाला रिलेशन फॉलो कर रहा है, टिक लगा दो, ठीक है सर। ए कॉमा बी, जो ए है वो बी से इक्वल है, ये ऑलरेडी टिक लगा चुके हैं। बी कॉमा सी, चलो देखो B comma C, sir B comma C कहां है, बी कॉमा सी कहां है यार, बी कॉमा सी में खा गया क्या, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, नहीं बी कॉमा सी कहां चला गया, हाँ ये है बी कॉमा सी। देखो सर ये है बी कॉमा सी, ये दोनों भी आपस में इक्वल है, टिक मार दो भाई, ये भी टिक हो गया सर, ठीक है, इस पे भी टिक लगा दिया। Next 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 next, A comma C, A comma C. अब मेरी बात सुनो, अगर मैं कहूं a इक्वल सी है तो क्या मैं c इक्वल a नहीं कह सकता? बिल्कुल कह सकते हो सर। तो a इक्वल सी से हमें a कॉमा सी मिल गया, c इक्वल a से हमें c कॉमा a मिल गया। देखो भाई दोनों कहां है, दोनों जगह उनको टिक मार दो। तो a कॉमा c ये इक्वल इक्वल वाला सिस्टम के भैया a is equal to c, c is also equal to a, तो ये भी टिक हो जाएगा, ये भी टिक हो जाएगा। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है सर। अब बात है b कॉमा b, गौर से सुनना बेटा, गौर से सुनना, देखो ध्यान देना, इक्वल इक्वल वाली बात हो रही है सर। ये जो a इक्वल बी है, ये जो a इक्वल बी है, गौर से सुनिएगा, ये a किसके इक्वल है? b के, तो क्या मैं इसके नीचे b नहीं लिख सकता? बिल्कुल लिख सकते हैं सर। तो b इक्वल बी आ जाएगा, और b इक्वल बी का मतलब है b कॉमा b। सर ये b कॉमा b ढूंढ लो कहां है, तो b खुद से भी तो इक्वल होगा भैया, b जो है वो खुद से भी इक्वल होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो b कॉमा b आ जाएगा इस रिलेशन में, इसको भी टिक मार दो। C कॉमा b, क्या c और b इक्वल है? देखो b और c इक्वल दिए तो हैं। देखो सर अगर b और c आपस में इक्वल हैं तो यहां से बना b कॉमा c, है ना, और इक्वल में पलट भी सकते हैं कि सर क्या मैं c इक्वल बी लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकते हैं यार, c इक्वल बी लिख दो, तो यहां से c कॉमा बी ये वाला ऑर्डर्ड पेयर मिल जाएगा। तो b कॉमा c और c कॉमा बी इन दोनों को भी टिक कर दो, ये भी इक्वल इक्वल वाला क्राइटेरिया फॉलो करा रहे हैं। दिस टिक हो जाएगा, और बेटा यहां पर ये भी टिक हो गया, और c कॉमा c खुद से तो ऑब्वियसली इक्वल होगा ही। तो इस रिलेशन इज इक्वल टू वाले सिस्टम में इतनी सारी कंडीशंस दे दी थी जिसकी वजह से ये पूरा ए क्रॉस ए पूरा मतलब पूरा मतलब इसके सारे एलिमेंट्स ही, सारे ऑर्डर पेयर ही ये वाली कंडीशन को फुलफिल कर रहे हैं। मतलब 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 हमारे पास जो रिलेशन आया वो रिलेशन क्या है, वो रिलेशन खुद ए क्रॉस ए आ गया। मतलब यहां इस कंडीशन में ए क्रॉस ए क्या है sir, is an equivalence relation. अब ये इक्विवेलेंस क्यों है बताता हूं, सुनते जाओ। इक्विवेलेंस क्यों है? क्योंकि सर ये जो ए क्रॉस ए जो पूरा रिलेशन, ये जो रिलेशन की बात हो रही है ना, कौन सा रिलेशन बनाया ये अपन ने सर, ये अपन ने रिलेशन बनाया इक्वल टू वाला, इक्वल टू वाला, और उस कंडीशन में बनाया सर जिस कंडीशन में हमें बहुत सारी चीजें ऑलरेडी इन्होंने दे रखी थी, such that we have A equal A equal B, B equal A, सब कुछ दिया हुआ था। ठीक है सर, तो ऐसा रिलेशन जो हमने इज इक्वल टू में बनाया वो पूरा का पूरा ही ए क्रॉस ए आ गया, पूरा यूनिवर्सल रिलेशन आ गया, तो हम इसको यूनिवर्सल रिलेशन भी बोल सकते हैं। अब ये इक्विवेलेंस क्यों है सर, तो चलो ये भी देख लेते हैं।
ये भी देख लेते हैं, ठीक है सर, इक्विवेलेंस क्यों है? तो सबसे पहले बात करेंगे सर हम किस चीज की, सबसे पहले हम बात करेंगे इक्विवेलेंस में। सबसे पहले बात होगी रिफ्लेक्सिव रिलेशन की। आर रिफ्लेक्स लिख देता हूं, ठीक है, रिफ्लेक्स बोले तो क्या है सर रिफ्लेक्सिव? कुछ नहीं, तुम तो सेट में देख लो कितने बंदे हैं। सेट में हमारे पास सेट कहां चला गया यार, सेट, हाँ A comma B comma C, बस ए कॉमा ए होना चाहिए, बी कॉमा बी होना चाहिए, सी कॉमा सी होना चाहिए। देखो है क्या, ए कॉमा ए है, रिलेशन यही है बेटा, ध्यान देना, यही रिलेशन है, रिलेशन ए क्रॉस ए यही बन गया अपना रिलेशन, अब यही रिलेशन कहलाएगा। ए कॉमा ए भी है, बी कॉमा बी है, सी कॉमा सी है, तीनों है, मतलब ये क्या हो गया, रिफ्लेक्सिव रिलेशन हो गया। नेक्स्ट सर दूसरा, दूसरा देखेंगे सिमेट्रिक रिलेशन। सिमेट्रिक रिलेशन देखेंगे, ये तो टिक हो गया, ये भी टिक हो जाएगा। क्यों होगा सिमेट्रिक? सिमेट्रिक क्या होता है? सिमेट्रिक होता कि अगर हमें अपने रिलेशन में एग्जाम्पल के तौर पे बी कॉमा सी मिला, फॉर एग्जाम्पल बी सी के बराबर है, इक्वल वाला चल रहा है ना, तो फिर हमें इसी रिलेशन में सी कॉमा बी, ये उल्टा चाहिए इसका, बी कॉमा सी, तो फिर हमें उल्टा चाहिए, सी कॉमा बी भी इसमें होना चाहिए। चलो देख लो सर, ये तो एग्जाम्पल लिया मैंने, ठीक है। और इसमें क्या होता है ना, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव में हम इक्वल वालों को ऑलरेडी पास करा देते कि भाई तुम तो जीत गए, तुम जाओ, हम बाकियों को चेक करेंगे। तो ए कॉमा ए को तो वैसे चेक नहीं करना, A comma B, sir A comma B का उल्टा बी कॉमा ए होता, क्या ए और बी का जो रिलेशन है वो बी और ए का भी रिलेशन है, मतलब ए बी के बराबर है, तो क्या बी भी ए के बराबर है? बिल्कुल है, यहां लिखा हुआ है बी कॉमा ए, यहां बिल्कुल बी कॉमा ए लिखा हुआ है। तो सर ए कॉमा बी का उल्टा बी कॉमा ए हमें मिल गया, ए कॉमा बी का उल्टा बी कॉमा ए मिल गया, ठीक है। A comma C, sir A comma C का उल्टा सी कॉमा ए है क्या? ये है C comma A. Sir B comma B को तो छोड़ दो, वो तो सेलेक्टेड है, जाने दो उसको। बी कॉमा सी का उल्टा सी कॉमा बी है, हाँ सर सी कॉमा बी ये है, है ना। और सी कॉमा सी को भाई तुम तो वैसे ही सेलेक्टेड हो, तुम तो वैसे ही सेलेक्टेड हो, तुम तो वैसे ही सेलेक्टेड हो, तो ये क्या हो गया पूरा सेट, ये पूरा का पूरा सेट सिमेट्रिक भी साबित हो गया। इसका मतलब दिस इज सिमेट्रिक ऑल्सो, ठीक है, क्लियर है? यस सर। लास्ट ट्रांजिटिव, तो ट्रांजिटिव क्या होता सर? ट्रांजिटिव में भी इक्वल वालों को हम सेलेक्ट करा देते कि भाई तुम जाओ, सेलेक्टेड हो, जाओ, उनको किसी भी चेकिंग से नहीं गुजारा जाता कि चेक करो भैया ये है ट्रांजिटिव के नहीं, ये फॉलो कर रहे हैं ट्रांजिटिव के नहीं। तो इक्वल इक्वल वालों के लिए हम ट्रांजिटिव और सिमेट्रिक माफ कर देते हैं। अब चलते हैं ट्रांजिटिव। ट्रांजिटिव क्या होता है सर? सर ट्रांजिटिव भी इजी है भाई, क्या है, अगर मान के चल हमारे पास ए कॉमा बी है, रिलेशन बन रहा है कि भैया A is equal to B, और मान के चल बेटा अपने पास B is equal to C, B और सी का भी ऐसा ही रिलेशन बन रहा है, तो हम क्या करेंगे सर, हम कहेंगे कि भाई इसका जो लास्ट वाला बंदा है, इसका जो पहला वाला बंदा है, दोनों सेम हो गए, काट दो, तो ए कॉमा सी में भी सेम टू सेम रिलेशन बनना चाहिए, ये चाहिए फिर हमें ए कॉमा सी, ठीक है सर। चलो देख लो, तो ए कॉमा ए माफ कर दिया सर, जाओ, ठीक है, बी कॉमा बी माफ कर दिया, सी कॉमा सी माफ कर दिया, इन तीनों को तो देखना ही नहीं है, छोड़ो इसको, ठीक है। जरा दूसरा कलर देख लें, ओके, तो अपन को ए कॉमा बी, जैसे ये ए कॉमा बी है तो बी से शुरू हो रहा होगा कोई, हाँ सर बी कॉमा ए शुरू तो हो रहा है, ए कॉमा बी अब बी से शुरू होने वाला है बी कॉमा ए, तो भैया A comma B, B comma A, B से बी थोड़ी देर के लिए तुम सोच लो कट गया, बचा ए कॉमा ए, तो ए कॉमा ए यहां है, इन दोनों ने ट्रांजिटिव फॉलो कर दिया। ठीक है सर, हटाओ। अब ए कॉमा बी का इसके साथ तो अपन ने ट्रीटमेंट देख लिया, ए कॉमा बी का इसके साथ और देख लो, क्यों? क्योंकि ये ए कॉमा बी है, ये बी पे खत्म है तो ये बी पे शुरू है, तो ए कॉमा बी ये बी पे खत्म, बी कॉमा सी ये बी से शुरू, जो बी और बी है थोड़ी देर के लिए काट दो, ए कॉमा सी ढूंढो क्या ए कॉमा सी है, सर ए कॉमा सी ये रहा, ट्रांजिटिव कंप्लीट हो गया। किसका कंप्लीट हो गया? इसका कंप्लीट हो गया ट्रांजिटिव, इसका तो कंप्लीट हो गया, अब इसको मत देखना आप, ठीक है। नेक्स्ट सर, ठीक है, ए कॉमा सी देखो, ये ए कॉमा सी है सर, ठीक है, क्या सी पे खत्म हो रहा, कोई सी से शुरू हो रहा? हाँ sir, A comma C, C comma A, C comma A, A comma C, C comma A, C और सी मैच कर गया, ए कॉमा ए ये रहा, बिल्कुल हो गया भाई खत्म, ठीक है। ए कॉमा सी ये सी पे खत्म है, ये सी पे शुरू है, इसके साथ भी इसको ट्रीट करो भाई, A comma C, C comma A, C पे खत्म है, सी पे शुरू है, सी काट दो, ए कॉमा बी मिलना चाहिए, ए कॉमा बी ये रहा, देखो ए कॉमा बी ये रहा, तो इनने भी ट्रांजिटिव की पूरी डेफिनेशन फॉलो करा दी बेटा। जब आप पूरा अच्छे से चेक कर लोगे ये पूरा का पूरा ट्रांजिटिव निकलेगा, ठीक है। तो ये ट्रांजिटिव भी है और तीनों होने की वजह से ये इक्वल टू वाली जो पूरी कंडीशन आई है ये एक Equivalence Relation साबित हो जाता है, ठीक है। सामने से हट जाता हूं, जल्दी से आप इस एग्जाम्पल का जो भी मैंने रफ एंड टफ किया है स्क्रीनशॉट ले लो सो that अपन आगे बढ़ सकें, ठीक है सर। एग्जाम्पल नंबर वन अपन ने कर लिया कंप्लीट, एग्जाम्पल नंबर दो देखते हैं अपन, ठीक है, टू देखते हैं एग्जाम्पल नंबर, ठीक है सर। इज सिमिलर टू, ये बड़ा ही बढ़िया क्वेश्चन है यार, ये बहुत अच्छा है, ये आपको अभी एग्जाम्पल्स में भी देखने को मिलेगा, इसी के जैसा, इसी के जैसा आपको एक क्वेश्चन मिलेगा एग्जाम्पल्स में देखने के लिए, और इसमें लगेगा थोड़ा सा ज्यादा समय, ठीक है। चलो देखो, ध्यान देना सर, एक सेट ऑफ ट्रायंगल्स है हमारे पास, क्या है सर? सेट ऑफ ट्रायंगल्स है, ठीक है, सेट ऑफ ट्रायंगल्स है, और उसको हमने टी से डिनोट कर दिया कि हमारे पास एक सेट ऑफ ट्रायंगल्स है, ठीक है सर, ओके। और इस सेट के अंदर तीन ट्रायंगल्स हैं हमारे पास, क्या है sir? T one, T two, T three, ऐसे हमने अपनी मर्जी से तीन ट्रायंगल्स ले लिए, ठीक है सर, ओके। अब अगर आपसे कहा जाए कि भाई यहां अपन सिमेट्रिक रिफ्लेक्सिव ट्रांजिटिव ये चेक करना है, ठीक है, लेकिन ये चेक तो तब करेंगे ना सर जब अपन टी क्रॉस टी निकालेंगे। भाई सेट किसका है? सेट किसका है? सेट है टी का, ट्रायंगल्स का। तो भैया सिमेट्री या रिफ्लेक्सिव या ट्रांजिटिव ये तो भाई तुम तब चेक करोगे ना जब तुम्हारे पास क्या हो, तुम्हारे पास टी क्रॉस टी हो। तो एक काम करते हैं यार बच्चा, टी क्रॉस टी देख लेते हैं, ठीक है, टी क्रॉस टी देख लेते हैं। टी क्रॉस टी क्या आएगा सर? बहुत आसान है सर, इस टी के नीचे अपन ने लिख दिया T one comma T two comma T three, ठीक है। इस टी के नीचे अपन ने लिख दिया टी वन, क्योंकि ये भी T one T two T three है, टी टू और टी थ्री, टी टू मामा। चलो भाई ये तो कंप्लीट हो गया। अब टी क्रॉस टी में खेलें अपन, पूरा डिटेल में समझाऊंगा, समय लग रहा है लग जान दो यार, लेकिन डिटेल में जाएंगे अपन, पूरी डुबकी लगाएंगे डिटेल में। तो सर टी क्रॉस टी में क्या होगा, सबसे पहले हम इसको उठाएंगे और तीनों के साथ मर्ज कर देंगे, T one comma T one, ठीक है sir, next T one comma T two, next T one comma T three, ठीक है सर, डन है, बिल्कुल डन है सर, ठीक है। अब टी टू की बारी, T two comma T one, ठीक है, ठीक है, T two comma T one हो गया, अब T two comma T two और last T two comma T three, T two भी खत्म हो गया। अब टी थ्री को करो भाई, टी थ्री, इसको एक काम करते हैं यार, इसको यहां ले आते हैं, हम्म, अभी ठीक रहेगा, ठीक है। टी थ्री के बाद T one T three T two T three T three, ठीक है, T three T one T three T two और लास्ट में ट्राइंगल थ्री ट्राइंगल थ्री, ठीक है। अब सुनते जाना मेरी बात, ठीक है सर, बहुत गौर से सुनना, ठीक है। सिमिलर ट्राइंगल्स की बात हो रही भैया, सिमिलर की बात हो रही है, अब गौर से सुनना, तुम्हें एक चीज बताता हूं मैं, बहुत अच्छा रहेगा ये चीज अगर तुमने समझ ली तो। ये टी क्रॉस टी आया, टी क्रॉस टी मतलब इतने सारे अपन को ऑर्डर्ड पेयर मिल गए। अब इनमें से रिलेशन बना लेंगे अपन, ठीक है सर, इनमें से अपन रिलेशन बना लेंगे, ठीक है, डन। गौर से सुनना। अब अगर मैंने आपसे कह दिया, <clears throat> बहुत गौर से सुनना, अगर मैंने आपसे कह दिया दोस्त कि अपना यहां पर जो T1 है, जो ट्रायंगल नंबर वन है, गौर से सुनना बेटा, अरे हो जा सही, ट्रायंगल नंबर जो वन है ना, सपोज मैंने आपसे कह दिया ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है। क्या है sir? Equilateral triangle, this equal this equal this. इसमें क्लास टेंथ की थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए आपको, ठीक है सर। अब बात करते हैं ट्रायंगल नंबर टू की। तो सर जो ट्रायंगल टू है ये भी मान के चलो एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसकी साइड्स थोड़ी सी बड़ी हैं, इसकी साइड्स अपन मान लेते हैं थोड़ी सी बड़ी बड़ी हैं, मतलब ये हो गया फाइव, ये हो गया फाइव, ये हो गया फाइव, पर इक्विलेटरल है, ये बात तो तय है, ठीक है सर। तो यहां भी अपन लिख देते हैं this is equal to this is equal to this, तीनों साइड्स इक्वल हैं। अब बात करते हैं ट्रायंगल नंबर थ्री की सर। तो ट्रायंगल नंबर जो थ्री है वो एक राइट एंगल ट्रायंगल है। क्या है सर? राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, ठीक है, समझाने के लिए लिख रहा हूं भाई तुम्हें।
तो यहां पर अपन ने राइट एंगल बना दिया, ठीक है। अब सुनते जाओ, तुम लोगों ने क्लास टेंथ में पढ़ रखा होगा सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल्स, चैप्टर अपना शायद सेवेंथ है, शायद सेवेंथ चैप्टर है ट्रायंगल, देख लेना। तो उस सेवन चैप्टर में हमने क्या सीखा, सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल्स। जब सिमिलर कैसे होते हैं ट्रायंगल्स भाई, सिमिलर कराने के कई क्राइटेरियाज होते हैं, साइड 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 है ना, कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियोज अगर इक्वल हो जाएं तो सिमिलर होगा। एंगल एंगल कि भैया अगर किसी भी दो ट्रायंगल में दो एंगल इक्वल हो जाएं तो सिमिलर हो जाएगा, या अपना साइड एंगल साइड, दो साइड्स के रेशियोज, दो ट्रायंगल के दो साइड्स के रेशियोज और उन दोनों साइड्स के बीच में बनने वाले एंगल इक्वल होने चाहिए, तब बन जाएगा एस ए एस से सिमिलर। लेकिन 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 हम इतना क्रिटिकल नहीं लेते, हम सिंपल सा लेते हैं। ध्यान रखना बेटा, सिमिलैरिटी बोल रहा हूं, कॉन्ग्रुएंसी नहीं बोल रहा हूं। सिमिलर ट्रायंगल्स में ऑलवेज रिमेंबर इक्विलेटरल इक्विलेटरल से सिमिलर होता हमेशा, ये याद रखना। इक्विलेटरल और इक्विलेटरल सिमिलर होता, चाहे छोटा इक्विलेटरल बड़े इक्विलेटरल से कंपेयर किया जाए या बड़ा इक्विलेटरल ट्रायंगल छोटे इक्विलेटरल ट्रायंगल से कंपेयर किया जाए। तो एक चीज तो समझ में आ गई सर, एक चीज तो समझ में आ गई। और हर ट्रायंगल खुद से सिमिलर होता है भाई। एक ट्रायंगल खुद से बात कर रहा है, ओए सुन, T1 खुद से बात कर रहा है, T1 कह रहा है T1 सुन, अपन दोनों, मतलब T1 is saying to T1, अपन दोनों कॉन्ग्रुएंट हैं। तो दूसरा T1 कह रहा है हाँ यार है तो अपन दोनों तो सेम ही है, तो कॉन्ग्रुएंट भी है और अपन दोनों सिमिलर भी हैं। तो वो कह रहा है हाँ यार सिमिलर भी हैं, क्योंकि दोनों एक ही चीज है। तो दो मतलब एक ही चीज जब खुद से बात करेगी तो वो खुद के इक्वल भी है, खुद के कॉन्ग्रुएंट भी है, खुद के सिमिलर भी है। तो यहां समझ में ये आया कि हमें यहां पर जो कंडीशन दी गई है सिमिलर ट्रायंगल्स वाली या सिमिलर वाली, उसमें सबसे पहले जो हम चीज निकालेंगे वो निकालेंगे सेम सेम। मतलब अगर मैं आपसे कहूं कि दोस्त जो T1 है, <clears throat> जो T1 है वो खुद से भी तो सिमिलर होगा, यानी T1 comma T1 similarity वाला रूल यहां पर रिलेशन फॉलो कर रहा है। तो T1 comma T1 कहां है दोस्त? T1 comma T1 मैंने लिखा ही नहीं है क्या? 1 2 3 4 5 6 7 8 9, T1 comma T1 लिखा तो होना चाहिए यार। हाँ ये मैंने रिपीट कर दिया, T1 comma T1 आएगा इधर, ठीक है, ये T1 comma T1 है। तो सर समझ में आ गया कि जो रिलेशन हमें बनाना है सिमिलर वाला, उसमें सबसे पहले T1 comma T1 आएगा, जो आपस में T1 is similar to T1, ठीक है सर। T2 comma T2 आएगा, क्योंकि T2 एक ऐसा ट्रायंगल है जो खुद से सिमिलर होगा। ऑब्वियस सी बात है भाई, हर ट्रायंगल खुद से सिमिलर होता है, हर ट्रायंगल खुद से कॉन्ग्रुएंट भी होता है। इसके बाद हमने T3 comma T3 भी लिख लेना है। तो ये खुद खुद से वाली कंडीशन तो खत्म हो गई कि भैया T1 खुद का सिमिलर होगा, T2 is similar to खुद, T3 is similar to self, तो ये सेल्फ वाला खुद से सिमिलर होने वाला खत्म। अब सुनो, ठीक है सर, अब सुनना मेरी बात गौर से सुनना, ठीक है।
सर T1 और T2 similar है, क्यों है? Equilateral is similar to equilateral. तो T1 comma T2 देखो, तो इस पे तो टिक लगा लो, ये हो गया और ये हो गया और ये हो गया, ये तीनों तो आ गए, ठीक है। अब हमें जो नेक्स्ट लेना है वो T1 और T2। क्या T1 और T2 similar हैं? जल्दी से देखो, क्या T1 is similar to T2? हाँ सर, T1 भी एक इक्विलेटरल है, T2 भी एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो this is similar to this, ये बात तो तय है। तो सर हमने लिख दिया T1 comma T2, T1 is similar to T2, बिल्कुल सही है। Equilateral is similar to equilateral, यार उल्टा भी तो कह सकते हैं अपन, क्या T2 is similar to T1, यार ये भी तो लिख सकते हैं ऐसा, देखो T2 triangle is similar to T1, बिल्कुल लिख सकते हैं। देखो चाहे एक ट्रायंगल दूसरे का सिमिलर है ऐसा बोल लो, या दूसरा ट्रायंगल पहले का सिमिलर है ऐसा बोल लो, बात तो बराबर ही है, बात तो बराबर ही है। सिमिलर में आप ऑर्डर को चेंज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है भाई। If triangle one is similar to triangle two, मुझे एक ट्रायंगल दूसरे का सिमिलर है, बस ए कॉमा बी ऐसा बनाना है कि एक ट्रायंगल दूसरे का सिमिलर है, बस ये लिखना है। तो sir T2 triangle T1 का सिमिलर है, इसमें क्या खराबी है, लिख सकते हैं कि T2 is similar to T1। आगे चलते हैं सर, है ना। तो T1 comma T2 हो गया क्या, T1 comma T2, हाँ सर हो गया, इस पे भी टिक लगा लो। T2 comma T1, T2 comma T1 ये भी हो गया, ठीक है सर। आगे देखते हैं सर, ये आएगा क्या T1 और T3, देखो जरा <clears throat> T1 एक इक्विलेटरल है, T3 एक राइट एंगल है, नहीं आएगा सर, छोड़ो उसको, ठीक है। ये आएगा क्या T2 T3, sir T2, T2 triangle T2, T2 एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, T3 एक राइट एंगल ट्रायंगल है, नहीं है सिमिलर यार, छोड़ो, ठीक है sir. T3 T1, T3 T1 नहीं आएगा, राइट एंगल और इक्विलेटरल नहीं आएगा। T3 T2, T3 T2 नहीं आएगा, ये राइट एंगल है वो इक्विलेटरल नहीं आएगा। इसका मतलब सर, इसका मतलब सर बस इतने ही आएँगे ये सिमिलर वाली कंडीशन में, इतने ही आएँगे बस, ठीक है सर। अब समझना मेरी बात को बेटा, यहां पर इन्होंने कहा ये रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है, ट्रांजिटिव भी है। चलो रिफ्लेक्सिव देखते हैं, ठीक है। रिफ्लेक्सिव मतलब सेम कॉमा सेम और सारे एलिमेंट्स होने चाहिए, मतलब हमारे पास जो सेट में T1, T2, T3 है, रिलेशन में T1 comma T1 होना चाहिए, सेम रिलेशन पे T2 comma T2 होना चाहिए, T3 comma T3 होने चाहिए। चेक करो T1 comma T1 है, T2 comma T2 है, T3 comma T3 है, सेम रिलेशन सिमिलैरिटी वाला। क्या T1 T1 का सिमिलर है? बिल्कुल होगा यार, सेल्फ सिमिलर तो होता ही है। T2 triangle T2 के सिमिलर है, हाँ T2 खुद के सिमिलर होगा, T3 खुद के सिमिलर होगा, मतलब जो रिलेशन दिया वो फॉलो हो रहा है, ठीक है सर। तो यहां हमें समझ में आ गया कि यार T1 comma T1, T2 comma T2, T3 comma T3 available हैं जो सेट T में थे, तो इसका मतलब अपन ने लिख दिया यस ये रिफ्लेक्सिव तो है। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट सिमेट्रिक भी।
सिमेट्रिक में मैंने क्या बताया, सेम सेम वालों को माफ कर दो, वो तो सिमेट्रिक हो ही गए। सेम सेम वालों को माफ कर दो, छोड़ो। जैसे सेम सेम है, सेम सेम है, सेम सेम, इनको ये है, ये रिलेशन ये है अपना, ऊपर नहीं देखेंगे, मतलब इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो और इसको छोड़ दो, इनको छोड़ो, इनको तो चेक नहीं करना, ये तो सिलेक्टेड है, ठीक है सर। तो किसकी बात करनी है, इसकी बात करनी है, ये T one comma T two, T one comma T two, तो फिर मुझे उल्टा भी चाहिए, T two comma T one, हाँ sir T two comma T one है तो, तो ये दोनों भी है, तो अपन ने लिख दिया यस ये आपस में सिमेट्रिक है। कि भैया अगर मैं कह सकता हूं, मेरे बोलने का तरीका सुनना, मैं कह रहा हूं कि सर जो टी वन ट्रायंगल है वो टी टू का सिमिलर है, ये भी इक्विलेटरल, ये भी इक्विलेटरल, तो मैं यहां उल्टा भी तो बोल सकता हूं, मैं ये भी तो बोल सकता हूं जो टी टू है वो टी वन के सिमिलर है, बिल्कुल बोल सकता हूं, कोई दिक्कत नहीं है, बात सिमिलर की है, सिमिलर वाले लिखना है आपको। तो सर यहां पर क्या हो गया, सिमेट्रिक हो गया। Last but not the least transitive. Transitive में भी बेटा इक्वल वालों को हम माफ कर देते हैं, इक्वल वालों को हम छोड़ देते हैं कि भाई तू सेलेक्टेड है, जा जी ले अपनी जिंदगी। मतलब ये भी गया, ये भी गया, ये भी गया, इनको देख, मतलब देखना है पर इनको चेकिंग नहीं करानी है, इनको चेक नहीं करना है, ठीक है सर। अब बात हो गई इनकी, भैया इनकी बात कर लेते हैं, ठीक है। तो सर यहां पर T one comma T two, यहां T two comma T one, X comma Y, Y comma X, यार ये दोनों इसका लास्ट टी टू है, इसका लास्ट टी टू है, दोनों सेम हो गए, मतलब इसका लास्ट और इसका पहला सेम हो गया, काट दो तो अपन को T one comma T one चाहिए। क्या T one comma T one है? यहां है T one comma T one, तो इसका मतलब इन दोनों ने सिमेट्रिक रिफ्लेक्सिव के साथ साथ ट्रांजिटिव वाली भी कंडीशन को फुलफिल कर लिया। यस लिख दो दोस्त। और ये जब तीनों हो जाते हैं तो इज सिमिलर टू वाली कंडीशन क्या कहलाती है? इस सिमिलर टू वाली कंडीशन Equivalence Relation कहलाएगी इन कंडीशन ऑफ ट्रायंगल्स। ठीक है सर, ये कंप्लीट हो गया। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, एग्जाम्पल नंबर टू खत्म। ठीक है बेटा, एग्जाम्पल नंबर टू खत्म। चलो भाई इसको खत्म करते हैं। आई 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 होप कि आपको अच्छे से सारी चीजें समझ में आ गई हैं। हैज द सेम बर्थडे, ये तुम बनाओगे खुद से, ये तुम बनाओगे खुद से, ठीक है। तीन लोग ले लेना, एक सेट ले लेना ए, उसमें तीन बंदे ले लेना, ठीक है। तुम ले लेना बेटा अनुज, ठीक है, सिमी, और लास्ट ले लेना बेटा राज, ठीक है, ठीक है। अब इसमें तुम एक काम करा देना, क्या करा देना सर, इनका बर्थडे मान के चलो बेटा फर्स्ट मार्च को है, इनका बर्थडे भी फर्स्ट मार्च को है, इनका बर्थडे थोड़ा अलग दिखा देना कि भैया ये दो दिसंबर है। अब यहां पर क्रॉस प्रोडक्ट कराना, किसका, ए क्रॉस ए, ए क्रॉस ए करा देना, ठीक है, Anuj comma Anuj, Anuj comma Simi, Anuj comma Raj, ठीक है। फिर आएगा Simi comma Anuj, Simi comma Simi, Simi comma Raj, फिर आएगा Raj comma Anuj, Raj comma Simi, Raj comma Raj, ऐसे नौ एलिमेंट्स आएँगे ए क्रॉस ए में, ठीक है सर। उनमें से सिर्फ उनका रेशियो बनाना, उन नौ एलिमेंट्स में से सिर्फ उन चीजों का रेशियो निकाल, रेशियो कह रहा हूं, रिलेशन बनाना जिनके सेम बर्थडे हो। सेम बर्थडे मतलब ऑब्वियस सी बात है, अनुज कॉमा अनुज तो सेम बर्थडे होगा, अनुज और अनुज भाई तो सेम ही, पूरे एक ऑर्डर पेयर में दो ही बार अनुज का नाम लिखा तो दोनों बार सेम ही बर्थडे तो आएगा, तो अनुज कॉमा अनुज आ जाएगा, सिमी कॉमा सिमी आ जाएगा, राज कॉमा राज आ जाएगा, फिर अनुज कॉमा राज आ जाएगा, राज कॉमा अनुज आ जाएगा, सिमी और नहीं आएगी। फिर उसके बाद तीनों चेक करना, सिमेट्रिक, रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव, आपको तीनों सफिशिएंट मिल जाएँगे, तीनों फॉलो कर देगा ये, ठीक है। उसके बाद आप कह सकते हो कि ये कौन सा रिलेशन हो जाएगा, equivalence relation. Next is congruent to, जैसा अपन ने <clears throat> इज सिमिलर टू किया था वैसे ही आपको इज कॉन्ग्रुएंट टू करना पड़ेगा। कॉन्ग्रुएंट का मतलब है ditto same to same, ditto same to same मतलब इस बारी, इस बारी जो ट्रायंगल्स लेंगे ना, जैसे टी का ट्रायंगल का ले लेना, T one comma T two comma T three, ये तो बहुत आसान है दोस्त, ये तो बहुत आसान है, बहुत इजी है। क्यों? अरे भाई गौर से सुनना, इज कॉन्ग्रुएंट टू, इसका क्या मतलब हुआ सर? मान के चलो, मान के चलो बेटा हमने इन तीनों में से triangle number one is congruent to triangle number two, बस ये दोनों कॉन्ग्रुएंट मान लिए है ना, ट्रायंगल थ्री एक अलग है, फॉर एग्जाम्पल अलग मान लिया इसको। अब हम सेट बनाएँगे, अब हम एक रिलेशन बनाएँगे बहुत आराम से, आप अपनी मर्जी से, हो सकता है आप तीनों को कॉन्ग्रुएंट मान लो, तीनों को मान लो तब भी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है अगर तीनों को मानना चाहो। आप टी थ्री के अलावा टी फोर लेना चाहते हो, लो भैया टी फोर भी ले लो, आपकी इच्छा है, है ना। टी फोर से बस ये है कि बड़ा बन जाएगा, काफी बड़ा बन जाएगा आपका टी क्रॉस टी, सिक्सटीन टर्म्स आ जाएँगे, ठीक है। तो टी फोर ना लो तो उससे वो बेटर है आपके लिए, ठीक है। तो आपने मान लिया कि यार टी वन और टी टू दो ट्राइंगल्स, तीनों में से दो ट्राइंगल्स हैं जो क्या है, कॉन्ग्रुएंट है, ठीक है सर। अब अपन टी क्रॉस टी बनाएँगे, टी क्रॉस टी, ठीक है सर, क्या बनेगा T cross T, T one comma T one सबसे पहला है ना, T one comma T one, ठीक है sir, T one comma T two, ठीक है sir, T one comma T three, ऐसे बनाएँगे भाई, है ना। चलो बनाओ भाई, खुद से बनाओ, ट्राई करो खुद से बनाने का, ठीक है। T one comma T three बना देते हैं, T one comma T three, तो ये टी वन के साथ बन गए तीनों, T one comma T one, T one comma T two, T T one comma T three. अब टी टू की बारी, T two comma T one, फिर T two comma T two, T two comma T three, अब टी थ्री की बारी होगी, है ना, T three comma T one, फिर आएगा T three comma T two और लास्ट में आएगा अपना T three comma T three. आप सुनते जाना मेरी बात, हर ट्रायंगल खुद का कॉन्ग्रुएंट होता है, खुद का, है ना, कॉन्ग्रुएंट वाले चाहिए तो खुद का मतलब T1 और T1 आपस में कॉन्ग्रुएंट होंगे, ये तो हम रिलेशन में लेंगे, है ना। T2 और T2 आपस में एक दूसरे से कॉन्ग्रुएंट होंगे, ये भी हम अपने रिलेशन में कॉन्ग्रुएंट वाले रिलेशन में लेंगे, और इसको भी T3 T3 आपस में कॉन्ग्रुएंट होगा। अब T1 और T2 congruent है तो T1 और T2 ये है sir, T1 is congruent to T2, ये भी ले लिया जाएगा। अच्छा, अगर मैं कह रहा हूं ये वाला ट्रायंगल इसके कॉन्ग्रुएंट है तो मैं उल्टा भी तो कह सकता हूं, कैसा, T2 is congruent to T1, T2 comma T1, sir ये भी सही है, तो T2 comma T1 ये भी आएगा सर, T2 comma T1। इसके अलावा कुछ नहीं आएगा, इनके अलावा कुछ नहीं आने वाला, ठीक है सर। इसको छांट के अलग रख लेना, इसको जैसे ही आप सेपरेट करके सेग्रीगेट करके इन सबको मिला के एक रिलेशन बनाओगे बेटा, वो रिलेशन तीनों टाइप के रिलेशन को फॉलो करेगा, यानी कि रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव। चेक करना तुम्हारी जिम्मेदारी, चेक करना तुम्हारी जिम्मेदारी। Like sir T one comma T one ये हो गया, है ना, T, T one comma T two ये हो गया, T two comma T one. ये क्यों सेलेक्ट करें बेटा सर, सिमिलर कॉन्ग्रुएंट है ना। अगर T1 को हम T2 से कॉन्ग्रुएंट कह रहे हैं, कॉन्ग्रुएंट मतलब डिट्टो सेम टू सेम, कि एक ट्रायंगल दूसरे ट्रायंगल का सेम है, तो भैया दूसरा वाला ट्रायंगल पहले वाले ट्रायंगल का सेम, ये भी तो कहलाया जा सकता है ना। Next next next, T two comma T two और यहां से T three comma T three, ठीक है सर। सबसे पहले रिफ्लेक्सिव, क्या है reflexive sir? T one T one, T two T two और T three T three. Set T में तीन तरह के ट्रायंगल्स है, तीनों के हम शक्ल होने चाहिए, T one T one, T two T two, T three T three है। तो सर ये हो गया रिफ्लेक्सिव। सिमेट्रिक, सिमेट्रिक में हम शक्ल जो same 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 है उनको बिल्कुल भी पास कर दो, उनको निकाल दो, उनको तो चेक करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। ये टी वन टी टू, तो क्या जो टी वन का रिलेशन टी टू से बन रहा है वही उल्टा चाहिए अब हमें, T two comma T one, sir ये तो है T two comma T one, तो ये सिमेट्रिक भी हो गया। लास्ट ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव में भी इक्वल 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 वालों को बिल्कुल चेक नहीं करना चाहिए, बाकियों को चेक करो। Sir T one comma T two, T two comma T one क्या करते हैं सर इसमें? सर इसमें ये देखते हैं कि जो टी वन और टी टू है, लास्ट में टी टू आ रहा, ये शुरू में टी टू आ रहा, मतलब एक ऑर्डर्ड पेयर का लास्ट अगर अंत टी टू पे हो रहा है तो शुरुआत वाला भी टी टू होना चाहिए। ये है, इनको थोड़ी देर के लिए काट दो, T one comma T one ढूंढो, T one comma T one ये मौजूद रहा, यानी कि ट्रांजिटिव भी है, रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है, ट्रांजिटिव भी है। ये हो गया आपका Relation. ठीक है दोस्त, एंड I hope कि अब आपको सारे की सारी चीजें समझ में आ गई होंगी अच्छे से Equivalence Relation के बारे में। अगर अच्छा लगा हो सेशन तो जरूर से जरूर लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना भाई, अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं, जितने भी नोन्स हैं, उनको बता दो कि भैया ये वीडियोस हैं, देख लो, भला हो जाएगा। वीडियोस बहुत डिटेल में हर एक तरह से एग्जाम्पल बता रहा हूं तुम्हें कि भाई ज्यादा से ज्यादा एग्जाम्पल्स तुम तक पहुंचे, ज्यादा से ज्यादा कंडीशंस तुम तक पहुंचे, ज्यादा से ज्यादा कॉन्सेप्ट्स की डिटेल तुम तक पहुंचे। भले ही थोड़ा टाइम एक्स्ट्रा लग जाए, लग जान दो यार, but the main thing is तुम्हारे तक perfect concept, perfect explanation, detailed explanation जाना चाहिए, और वो तुम्हें सिर्फ Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर मेरे साथ जीशान सर के साथ ही मिलेगा, राइट। तो इसी के साथ इस सेशन को, इस वीडियो को खत्म करता हूं। इसके बाद आपको अब जो वीडियो मिलेगा it will be of examples. अब आपको एग्जाम्पल समझाऊंगा मैं आपके ncert की बुक के दिए हुए एग्जाम्पल्स, राइट। तो इसके बाद आपको वीडियो बहुत जल्दी मिल जाएगा। इसी के साथ आपको बता देना चाहता हूं कि Magnet Brains एक ऐसा यूट्यूब चैनल है, एक ऐसा लौता प्लेटफॉर्म है जो 100% free of cost quality education provide कराने में हमेशा से बिलीव करता आया है, सो that आपका जो राइट है, राइट टू एजुकेशन, उसको फुलफिल किया जा सके। आप CBSE बोर्ड के बच्चे हैं तो के ट्वेल्व की टेंशन फ्री होकर पढ़ाई करिए हमारे Magnet Brains के इंग्लिश मीडियम यूट्यूब चैनल के साथ। और अगर हिंदी मीडियम के बच्चे हैं तो आप हिंदी मीडियम वाले चैनल पे जाके देख सकते हैं। हम यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड, अपना CBSE बोर्ड, अपना राजस्थान बोर्ड, दिल्ली बोर्ड, भाई बहुत सारे बोर्ड्स हिंदी मीडियम पे भी केटर किए जा रहे हैं। तो आपके जितने भी लोग जान पहचान के बच्चे हैं ना भाई, जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं, उनको बता दो कि हिंदी मीडियम पे भी धांसू पढ़ाई चल रही है, बहुत बढ़िया पढ़ाई चल रही है, ठीक है। इसी के साथ अगर आप CBSE बोर्ड, ऑब्वियसली अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हो तो आप CBSE बोर्ड के ही बच्चे होगे, CBSE बोर्ड के बच्चे हो, सिक्स से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के बच्चे हो, तो आपके लिए इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए हमारे पास E-Notes मौजूद है, अवेलेबल है, आप उनको अवेल कर सकते हो, आप डाउनलोड कर सकते हो हमारी वेबसाइट पे जाके www.magnetbrains.com या एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके। Magnetbrains.com जैसे ही ओपन होगी आप बढ़िया से डाउनलोड कर लो भाई, Grab E-Notes पे क्लिक करो, क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक इसमें से अपनी एक क्लास सेलेक्ट कर लेना, जिस सब्जेक्ट के नोट्स चाहिए वो सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेना, बस डाउनलोड कर लेना। आपके पास ग्रैब नोट्स, मतलब आपके पास E-Notes पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड हो जाएंगी। बढ़िया पढ़ाई करो और बढ़िया सक्सेसफुल रहो, ठीक है। मैं फिर बता देना चाहता हूं, वीडियोस बढ़िया प्रॉपरली अरेंज होते हैं प्लेलिस्ट के फॉर्म में, आप वीडियोस सब जगह देख सकते हो, यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर, ठीक है। सारे वीडियोस मैं फिर बोल रहा हूं अरेंज होते हैं, ढूंढने नहीं पड़ेंगे तुम्हें, ठीक है। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, till then happy learning, take care, bye.